हलो मैं डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है सुक्देव चोधरी और आज अपन डिस्क्स करने जा रहे हैं आई एपीटी 2023 के पेपर का वीडियो सॉल्यूशन करने जा रहे हैं ठीक है दोस्तों तो इसके अदर फिजिक्स का जो पार्ट वो मैं आपके साथ में डिस्क्स है कि है वी इस्टेबल नुकले मौर नूट्रोंज देन प्रोटोंस दिस इस बिकॉज ऑफ टट देट अगर आपने जैसे मतलब लाइटर नुक्ले की बात करते हैं जैसे अपने पास में क्या होता है इसके बाद में क्या होता है बता हो यह आपके पास है 2 एक फोर होता है और उसके बाद 3 लीथियम 6 होता है इसके अंदर proton भी एक neutron भी एक है proton 2 protons two neutrons three protons और three neutrons हो गए यह यह अपन इधर से इधर की तरफ जाते हैं तो जो light nuclei ही हैं उनके लिए उनके लिए जितने protons होते हैं उपने नूट्रों सोते हैं अगर थोड़ा सा आगे चले जाते हैं तो इसके बाद में और अगर आगे चले गए तो यहां पर देखते हैं कि जो नूट्रों का नंबर वह ज्यादा तेजी से होता है एक प्रोतों के नंबर से हैं ऐसा क्यों होता है क्योंकि आपको बताए कि नूट्रों प्रोतों की we वो क्या कर देगा नुकलियस को अनिस्टेबल बना देगा तो अंसर कौन सा देगा देट्र इलेक्ट्र स्टेटिक फॉर्स बिट्विन प्रोटॉंस और इपल्सिव यहां पर अपना बी ऑप्शन इसका करेक्ट सब्सक्राइब ठीक है बच्छो चलिए इसके बादे नेक्स् and equi concave lens of radii of curvature of the two surfaces numerically equal to seven centimeter and refractive index mu equals to 1.5 has a small silver dot on the on the near surface as a result of this array of light incident parallel to the principal axis gets reflected from its rear surface and then reflected also from the inner front surface the ray after the second reflection emerges out of the thin lens and appears to focus at a point P on the principal axis the point P lights देखो देंसे क्यूशन थोड़ा सा लेंद दी है पेजखाली कर लेते हैं अपन सबसे पहले देखो अपने पास इस प्रकार से यह कोई एक लेंस है थिन लेंस है और इसके उपर आपन क्या करते हैं इस प्रकार से कोई प्रकार से इस प्रकार से इंसिडेंट करवाते हैं ठीक है ना कि प्रकास इंसिडेंट करवा दी और इसके जो रेडिश ओप करवेचर है वह कितना देगी आपके पास है 7 तो इसके लिए आपन जैसे कर्ड सर्फेस का फॉर्मल लगाते हैं तो म्यूटू कितना देगा 1.5 ठीक ना अपन क्या देगा वी और मैनस क्या देगा म्यून एर हो गई और यू कितना देगा इंफाइनाइट क्योंकि पेरलल लाइट रही है एकोस्टो म्यूटू मैनस क्या देगा म्यून अपन आर और कितना देगा शेवन यह आपके पास मनजेगा मैनस का शेवन बन देगा ठीक ना तो यहां से इसको आपन लिख सकते हैं 1.5 टूवी थ्री बैट टूवी इकोस्टो यह जीरो बन जाएगा और 1.5 मैनस वन कितना देगा पॉइंट 5 बाइट तो मैनस का वन भाई इसको अपन बोल देंगे तो यहां से आपके पास में कितना बन देगा बतो इसको आपन बोल सकते हैं वी कोस्टो मैनस का 21 मन जाएगा वी कितना हो जाएगा आपके पास मैनस का 21 अचुके है अब मैनस 21 का मतलब हो गया कि इसके लिए जो इमेज है यहां पर इसके लिए जो इमेज बनेगी वह कहां पर बनेगी मतों इसके लिए यहां पर 21 की डिश्टेंस पर बनेगी यह आपके पास मन जाएगा ऑब्जेक्ट जो कि इनफाइनट पर था इमेज बन जाएगी पहली इमेज यहां पर बन जाएगी इसकी डिश्टेंस कितने होजी कि 21 होगी है अब इसके बाद भी यह जो लाइट रहे है फि लगाद हो लगा दो इसकी फोकल लेंद कि लिए फोकल लेंद हैर की अब आपके बात करते हैं इसके लिए प्लस तो फोकल लेंद भी इसके लिए प्लस कितना जो अपके पास डोड़ी थी थिक है डोड़ीपी यआ वrop Çaewon वियो घ्थे चाल आड क्योंकि इसके यो मेच बनेगी वह इसके लिए किसका काम करेगी ऑबजिक्ट का काम क्रेगी ठीक है तो तो माइनस का 21 हो चुग गया है तो यहां से आपके पास 1 by V equals to कितना बन जाएगा बता हूँ 2 by 7 और प्लस क्या देगा आपके पास 1 by 21 आ गया ले लेते हैं इसका 21 आ गया तो यह बन जाएगा आपके पास 6 प्लस क्या देगा प्लस क्या देगा फिर उसके बादे यहां से लाइट और रिफ्लेक्ट होगी और यहां से जब रिफ्लेक्ट होगी तो यह भी अपने पास एक मीरल का काम करेगा ठीक तो यह भी मीरर का काम करेगा तो फिर मीडर फोर्मूला लगा तो आप तो वन भाई एफ तो फोकल लेंद इसके लिए कितना देगी बताओ लाइट इस परकार से इधर की तरफ जा रही है तो इसका focus definitely इधर की तरफ होगा फोकल लेन तो देगी इसके लिए 2 by 7 तो 1 by F इसको आपन बोल सकते हैं 1 by V और फिर उसके बाद में प्लस क्या देगा 1 by U तो 1 by U कितना देगा यूँ बन जाएगा आपके पास में इसके लिए object यहां पर होगा ठीक है ना लाइट इधर जा रही है तो पीछी की तरफ object रखाव है तो minus 3 पर रखनेंगे पर minus 3 हो गया तो यह बन जाएगा आपके पास 1 by V कोश्टू क्या बन जाएगा 2 by 7 और प्लस क्या देगा बताओ 1 by 3 यह देगा सभी बात है तो 2 by 7 प्लस 1 by 3 शाही लिकरें आपन तो 1 by V कोश्टू 2 by 7 प्लस 1 by 3 बन जाएगा तो LC हम ले देते हैं तो कितना हो जाएगा बताओ 21 और 7 3 जा 21 3 2 जा 6 ओके प्लस प्लस सेवन 13 divided by 21 आ गया ठीक है ना तो इमेज कहां पर बन जाएगी बताओ अब आपके पास इमेज बन जाएगी यह बन जाएगे 21 divided by 13 ठीक है ना सेंटिमेटर पर बन जाएगी और फिर उसके बाद भी यह जो लाइट रहे है यह वापस इससे टकरा करके इधर की दरफ आएगी और इससे इसका अब आपके पास वन अपन क्या देगा वी माइनस म्यूवन कितना देगा 1.5 अपन क्या देगा यू और यू कितना देगा बतो यू सबसे पहली बात है कि इसके लिए जो इमेज है इसके लिए इमेज कहां पर बन रही थे बतो 21 divided by 13 प्लस पर बन रही थी यह यह कि अब दो मैने सक्षाट वी माइनस मैनस प्लस हो गया तो 21 divided by क्या देगा आपके पास सब्सक्राइब और प्लस यह क्या बन जाएगा बतो 1.5 इसको बन बोल सकते हैं 3 by 2 ठीक है ना तो यह 6 आ गया तो इसको बन बोल देंगे 3 by 2 तो 14 इसको बन बोल देंगे 13 divided by क्या देगा प्रेपास 14 आ गया समझ गए बराबर क्या देगा 1-1.5.5 इसको बन बोलेंगे 1 by 14 आ देगा यहां से आपके पास 1 by V एकोष्ट आ देगा कितना 1 by 14 माइनस कितना देगा आपके पास 13 by 14 ओके लसी मापके पास आ देगा 14 और इसके बाद सकते हैं तो इसको आपन लेख सकते हैं माइनस का 14 by 14 आ गया तो इसको आपन लेख सकते हैं माइनस 12 by 14 और 12 by 14 यहां पर कुछ केल्कुलेशन मिश्टेक हुई है तो 1 by V एकोष्टू सोरी कि आपके पास माइनस आ देगा माइनस आ गया यहां पर तो यह इदर जाकर कि माइनस बन जाएगा और जाकर माइनस का 14 यह बन जेगा मैनस का 14 by 14 यह माइनस का वन बन जेगा तो व इकुश्टू कितना देगा आपके पास माइनस का 1 ठीक है तक तो वी कुछ टू माइनस वन तो फिर उसके बाद देखते हैं आंसर कौन सा आएगा देखे बच्चों क्यूशन नमर थी अपन देखते हैं क्या कर रहे हैं यह कर रहे हैं कि लाइट इमर्जेज आउट यूनिफोर्मली फ्रॉम पॉइंट सॉस लेश्ट एड़ फोकस अपकों क्यों मिरर तो गी आउट और इस्पेरिकल वेव फ्रंट एज रिजल्ट ओफ रिफ्लेक्शन और पेरेक्शल रेज फ्रॉम दे कॉंके मिरर अकॉर्डिंग तो हाइगेंस थेओरी अपने को इस प्रक फोकस हो गया यहां पर आपने इस प्रकार से पॉइंट सोर्स था कर गया है ठीक है ना यह पॉइंट सोर्स हो गया अब यहां से जो भी लाइट निकलती है कि इस प्रकार से यूंसिडेंट करेगी कि यह लाइट रेज इस पर इस प्रकार से यूंसिडेंट करेगी यां पर ये बलन जो फॉरण इसको आपन क्या बोल सकते हैं बतायों यह अपने पास इस्पेरीकल सेयं हो गया नहीं और यह वाला जो फ्रोंट इसको अपन क्या बोलते इस क्वा fatto यह लेडे वाला विए ओर देगा भी प्लेयज वेव्कल गया तो यहां पर और सोर्स जो की उपे पी अपर ज़ो इस बहुत बहुँ चलने वाला यह वाला जो विए फिरटा है कि इस पेरिकल हो गया इस पेरिकल मगल वेफएंट इस पर इंसिदेंट होता है और उसके बाद में आपका प्लें वेफड़ेट मुल पन जाता है ठीक है न ये वहना जो टो यह दो लेन अदेगा तो घ्रशा आ गया टो तो reflected beam आपको बता है कि definite ते इधर की तरफ जा रही है, यह reflected beam हो गई, वेव फ्रेंट अब वो क्या होता है, इसके perpendicular होता है, और आपको पता है कि वेव और वेव फ्रेंट दोनों एक दूसरी के हमेशा perpendicular होता है, ठीक है, तो इसका D option यहाँ पर अपन correct कर देते हैं, इसके यह पास इस प्रकार से एक लेंस था, और किस लेंस को आपन देना, इस प्रकार से टू पार्ट के एंदर कट कर दिया, ओके, इसकी focal length था वो कितने होता है कि F हो जाएगी, और two identical pieces of the lens are now arranged at shown in the figure, diagram दे से रख रखा है ना, वैसे आपन रख देते हैं, common axis at the separation F between the two, the image of an object a be placed at x equals to 0 cannot be formed at a distance x equals to epsilon from the object along the axis for the value of epsilon edge, ध्यान से देखना देखो, यहां पर अपने क्या रख रख रखा है बताओ, यहां पर अपने रख रख रखा है इस प्रकार से object रख रखा है, यह अपना object हो गया, अब सुनो भी, सब से पहले अपने बात करते हैं, इस वाले lens की बात करते ह L1 और इसका नाम अपन क्या रख देते हैं, बतो, L2 रख देते हैं, तो सबसे पहले L1 के लिए, देखो दैंसे, L1 के लिए अपन बात करते हैं, तो L1 के लिए जो object है वो कहां पर बतो, focus पे, ठीक है ना, तो object अगर focus पे हो गया, यह object हो गया, object अगर focus पे, तो इसकी image कहां पर बनेगी, infinity पर बनेगी, ठीक है ना, तो अपन बोलता है कि इसके लिए जो image है, पहली image कहां पर बन जाएगी बतो, I1 बराबर हो देगा आपके पास में, infinity पर बन जाएगी, समझ के बात आप, अब सुनो भी, infinity पर बनने का मतलब क्या होता है भी, इस से जो निकलने वाल है वह इस परकार से parallel हो जाएगी, और parallel light red regarding, इस पर incident करेगी ठीक है ना, तो parallel light engage अगर इस पर incident तो इस object की पहली image बनाई L1 ने कहां पर infinity पर और यह जो image बन रही है इस image की दूसरी image बनाता L2 कहां पर बनाता 3A पर बनाता है समझ के बाद आप यह चीज़ होगी इसके बाद मापन देखते हैं अगला देखो यह आपके पास लाइट रहे हैं यहां से सलने वाली लाइट रहे हैं सीडिक इसपी इसीडेंट करेगी यह लेंस हो गया यह ऑबजेक्ट हो गया लेंस और इसकी डिश्टेंस कि दिने जाएगी एफ एफ टुएफ तो अबजेक्ट कहां पर रखा वाट टूएफ एफ इमेज भी का पर बनाएगी आगे टूएफ एफ ऑगे चलो इमेज कहां पर बन जाएगी बताओ यह बन जाएगी आपका जो लेंस एल्ट्व है कि इसकी डारिक दो लेंस और ये किसी की वजह से वरेत इबताओ आखे दी टू टू एल्वन से और आई टी कांप बन जाएगी आपकी पासเอाँ संपहिए इमेज कहां पर बन रही बताओ टु एफ पर बन रही है क्या तो एप नहीं बन रही है जो अग्ले की तरफ करते हैं पर कि यह कर रहा है कि दूरिंग दप्रोसेश आप एनिलेशन ओफ इस्टेस तरी इलेक्ट्रॉन ओफ मास M0 विद इस्टेस्टी पॉजिट्रॉन ओफ इक्वल मास एर रेडियेशन इज इमिटेड दव वेवलेंथ ओप रिजल्टिंग रेडियेशन इज तो प्या कर रहा है भी और पॉजिट्रोन का मास भी कितना देगा बताओ एम नौट तो टॉटल मास आपके पास है टू एम नौट हो गया ठीक है ना आपको बताए कि जो आइस्टीन एनर्जी मास रिलेशन है उसके कोर्डिंग मास को अपन एनर्जी में कनवर्ट कर देंगे इस मास को एनर्जी में ठीक है ना दोनों अगर आपस में मिल गहें तो यहांपर दो फोटन आपको प्राप्टा उने वाहिए एक तो यहां पर पर मालों ओपर लो एक फोटन इस परकार से नीशे माले ठीक है यह ना तो आप सुनो भी कि एक photon की एनरजी कितने हो देगी एच न्यू दो फॉट्न की कितने हो देगी आपके पास न्यू नीव नू बराबर किए आपके पास C अपन ये आपके पास अलेमड़ा हो गया ठीक है ना तो विवलेंधि के आपको पूछ रहा है इसको आपना बो आपका करेक्ट हो जाएगा ठीक है चलिए इसकी बाद आगे बढ़ता है फिर आपन नेक्ष्ट देखिएगा चलिए बच्छो इसकी बाद क्यूशन नमर्सिक्स अपन डिसक्स करते हैं क्या कर रहा है देख दाएंच से आपने पास इस प्रकार से कोई भी एक लेंस है पिस्के आपतर क्या कर देते हैं इस प्रकार सिसिलवरिग कर देते हैं कि आपके पासस सरफेस होगी यह स्किंड सरफेस होगी और वन इकुशन करे का टो motivated आपको 40 मिउगोश्टों कितना देरेका बताओ 1.5 देरेका है इस लेंस की जो फोकल लेंथ है उसको आपन क्या लिख सकते हैं बताओ फोकल लेंथ लेंथ तो वन अपन मिउपपढ़न प्लस होजएगा यहां से अपन की फोकल लेंथ है वह होगा कितनी प्राप्त होजएगी भी 80 ठीक है ना तो focal length आप जो length से वो अपने को प्राप्त हो देगी यहां पर 80 cm प्राप्त हो देगा ठीक है ना यह चीज होगी अब यहां पर इसके लिए अपन क्या लिख सकते हैं बताओ 1 upon f net 1 upon f net जो power वाला जो formula है उससे आपन क्या लिख सकते हैं 1 upon f net equals to क्या देगा बताओ minus का 2 upon क्या देगा बताओ focal length of lens और इसके बाद में plus क्या देगा बताओ one upon focal length of mirror आदेगा ठीक है ना equals to minus का 2 upon focal length of lens कितना देगा 80 ओके और इसके बाद one upon focal length of mirror equals to कितना देगा बताओ r by 2 तो r कितना देगा बताओ minus का 20 divided by क्या देगा आपके पास देगा ठीक है ना तो one upon f net इसको आपन solve करते हैं तो यह कितना देगा बताओ minus का sign यहां पर common ले लो 80 ठीक है ना और यह देगा 2 और प्लस इसको आपन क्या बहुत सकते हैं बताओ कि 8 अगया ठीक है ना 10 माइनस का 10 by 80 आ गया तो यहां से आपके पास जो f net है वह कितना देगा बताओ माइनस का 8 cm आ ठीक है ना अब ध्यान से देखना देखो फोकल लेन तो वह कितनी आ चुकी माइनस 8 cm आ चुकी है अब ऑब्जेक्ट और इमेज कोई साड़ कब होते हैं अपने को पता है कि अगर ऑब्जेक्ट वह आपन कहां पर रखते हैं बताओ सेंट्र पर पर शीप ठीक है ना इमेज भी कहां पर बनते हैं यानि ऑब्जेक्टी डिश्टेंस है वह कितना चीए तो यहां से आपके पास यू बराबर कितना अब तो टू एफ एकोश्टू कितना अब तो 16 cm 16 cm थर्ड ओप्शन यहां पर आपका गरेक्ट देगा ठीक है बच्छों अगला क्यों देखते हैं इसके बार मापन चलिए बच्छों इसके बार में अगला क्यों अपन देखते हैं तुब बोल्स आप्रोजेक्टेट थिटा बिलो डिफ्रेंस इन देर रेंजेज ओन ग्राउंड इच ज्यान से देखना देखो अपने पास इस प्रकार से यह कोई एक क्लिफ है और इसके ओपर आपन यहां पे खड़े हैं यह होरीजॉंटल लाइन यहां पर ड्रों कर देता हूं मैं यह होरीजॉंटल लाइन तो वो तो सीधा यहां से ना वो तो सीधा यहां से इस प्रकार से यहां पर आकर की गिर जाएगी ठीक है ना इसकी जो रेंज है कि इसकी रूंच को मैं यहां पर बोल देता हूं और इसका जो इंगल है कि अपने पास जो देगा है फिटा हो जाएगा ओएक को में इस परकार से उपर की तरफ फंक ता हूँ आउपर की तरफ वह भी डिवाओं को कि वह आपके पास है कि अब अगर यह आपके पास है कितना भी देखो यहां पर नीची की तरफ एंगल इसका प्रेटा यहां से लेके यह कि यह तकी जो डिश्टेंस एक इसको भी आपन क्या बोल सकते हैं समझ गयी बात आप और सुनो भी यहां से लेकि यहां तक यह जो total distance है इस total distance को अपन क्या बोल देंगे बताओ रटू बोल देंगे ठीक है ना अब यहां से जो दोनों की range है उसका difference निकालता है डेल्टा आर तो डेल्टा आर क्या देखा आपके पास रटू माइनस है रवन हो गया थीक है ना तो अगर अपन और टू में से इस आरवन को मैनेस कर देते हैं और तो में से आरवन को मैनेस कर देते हैं तो यहां से लेकिए यहां से लेकिए यहां तकी डिश्टेंस यह तो एक परकार से उसके ग्राउंड टू ग्राउंद फ्रोजेक्शन हो गया और ग्राउंड टू ग्राउंड फ्रोजेक्शन है उसकी जो रेंज तरहिख नारी इंपोर्टेंट बात यह है कि यह वाला जो पॉर्शन है और यह वाला जो पॉर्शन है एक डूसे के साथ में सिमेट्रिक है ठीक है न तो सिमेट्री को यूज़ करके अपन डिरिक्ट इसका स्लूशन कर सकते हैं छलिए गा चले बच्चों नेक्स्ट अपन देखते हैं क्यूशन नमर एट यह कर रहा है कि शोलिड ब्लोक और मास्टी केजी सब्डेट फ्रॉम दे बॉटम औफ फाइब केजी ब्लोक विद एलप पर रोप अबी और मास्ट 2 और अबी तो नेट फॉर्स बराबर क्या होता है बता हो एम में होता है ठीक है ना नेट फॉर स्कुष्ट में एम कितना देगा इसका बताव टू हो गया एक इतना देगा आपके पास और 2.19 यह बंजेगा आपके पास 4.38 न्यूटन की अंस्वराना चीए जब कि यहां पर 24 न्यूटन देर का है यह वाला गलत हो गया सेकिंड की अपन बात करते हैं टेंसन अट दे मिड़ पॉंट ऑप दो रॉप एबी इस 48 न्यूटन यहां पर मिड़ पॉंट यहां से इसको अपन कट कर देते हैं नीचे वाले पार्ट का एब बना देते हैं इस पर उपर की इसके नीचे वाला पार्ट है 1 kg 3 kg कितना देगा 4 kg और जी कितना होता है बता है 9.8 और प्लस क्या था 2.19 तो इसको सोल कर देंगे तो अपने पास में कितना देगा बता हो 48 न्याग जाएगा तो यह वाला सही हो चुका है और इसके बाद में कहारा है फॉर्स एफ ट्वंट 3 8 प्लस 2 कितना देगा 10 तो मैनिस कितना देगा तो mg m को मैं 10 फूट कर दूँगा इक उस्ट क्या देगा आपके पास में तो यहां से f उस्ट कितना देगा तो m into g प्लस क्या देगा तो a m कितना देगा तो 10 हो गया इंटू जी प्लस से लगवग अपना ट्वल आता है 11.99 तो यह देगा आपके पास 11.99 तो लगवग कितना देगा आपके पास बता हो 120 नूटन आ गया ठीक है ना जबकि 20 नूटन बता रहे है यह गलत हो गया और फॉर्स एफ जिश्टी नूटन तो एफ शिश्टी नहीं है 120 तो क्यावल यहां पर अपना जो बी ओप्शन ना वो यह आपका करेक्ट जा रहे है ठीक है ना बाकि सारे सारे ओप्शन यहां पर मेंच नहीं कर रहे हैं ओके चलिए अगले क्यूशन की तरब बढ़ते हैं ब बीप दोनों की लेंद कितने दर की वन मीटर देर की है ठीक है फिगर प्रोटेशन इस वन फ़टू सेकंड तो इसका प्रोटेशन दर करेंट करना चलिए इसके लिए अपन क्या गए ब्लोग का एब बिडी बना लेते हैं यह अपने पास ब्लोग हो चुका है अब देखो चाहिंद से यह अपने पास वन पॉंट सीक्स है इसकी जो हाप लें तब वो कितने वचेज़ी बीटो जिरो फॉन एट हो गई और यह अपने पास वन हो गया तो डेफनने अपाई तो इस त्योरम से इसके डिए सबढ़ाइए और इस तिरो पोल एक सब्सक्राइगी थो फ यह आपका 53 डिग्री हो गया फिप्टी 3 डिग्री आपका थीटा हो चुके थीक है अब दो को पार्टीकल है इस पार्टीकल पर कि यह वाली जो इस्ट्रिंग इसका टेंशन लगता है लगता है लगता है यह इदर की तिवन इधर की तरफ T2 लग जाएगा, ये भी थिटा, ये भी थिटा, ये इस पर M G लग गया, ओके, अब सुनो देखो, क्या पर T1 का ये वला component क्या देगा, T1 cos theta, और T2 का ये वला क्या देगा, T2 cos theta, तो T1 cos theta प्लस T2 cos theta, इसको आपन क्या लेख सकते हैं, बतौद T1 प्लस क्या देगा, बतौद T2, और cos theta, theta 53 है, और cos 53 कितना देगा, आपके पास, 3 by 5 आजएगा, ठीक है न, cos 53, 3 by 5 आजएगा, एक वस्टू, अब एक बाद तो ये दोनों फोर्स है, T1 cos theta प्लस T2 cos theta, ये इसको centipetal force provide करेंगे, और centipetal force किसके बराबर होता है, तो M omega square R के बराबर होता है, तो M कितना देरका, आपको बताओ, M, ये आपको देरका 0.4, ठीक है न, omega 2 क्या होता है, बताओ, 2 by upon T होता है, तो 2 by upon T कितना देरका, time period, 1.2 देरका है, इसका holy square, into R, तो R कितना होता है, आपके solve करते हैं, यहां से, यहां से इस नंबर को solve कर लेते हैं, और 3 by 5 उदर जाकर किये, 5 by 3 बन जाएगा, तो यहां से अपने पास आजएगा, T1 plus T2 equals to, अगर इसको अपने पास आजएगा 10.95, 10.95 आ गया, T1 plus T2, और इसके बादें सुनो भी, इस पर उपर क्या लग रहा है, T1 sine theta, नीचे क्या लग रहा है, बताओ, T2 sine theta, और प्लस mg, तो यहां से क्या बन जाएगा, बताओ, इसको आपने बोल सकते है, T1 sine theta, और मैनस क्या देगा, आपके पास है, T2 sine theta, इकोश टो mg बन चुग है, तो T1 minus T2, sine theta, sine theta कितना देगा, बताओ, sine 53, 4 by 5 हो गया, इकोश टो क्या देगा, mg, तो m कितना देगा, बताओ, 0.4, और into g, और g को आपन यहां पर क्या लिख सकते हैं, भी, 9.8 लिख देते हैं, ठीक है, ना, into कितना देगा, बताओ, 9.8 आ गया, और यहां से अगर आपन solve करते हैं, तो यहां से T1 minus T2 आ जाएगा, तो बोल यह T1 minus T2, 7 minus T2, दोनों आच चुके हैं, तो अगर, first of all अपन क्या करते हैं, देखो, इन दोनों equations को अपन एड कर देंगे, तो एड कर देंगे, तो अपने पास में यहां से 2 T1 की वेल्यू आदेगी, और फिर उसके बाद उसको 2 से डिवाइड करके, T1 की वेल्यू केलिट कर देंगे तो solve करने पर अपने पास में जो T1 है, उसकी वेल्यू क्या देगी, बताओ, T1 की वेल्यू आदेगी, 7., T1 की वेल्यू लगबग आदेगी, अपने पास में कितनी, 7495, लगबग आदेगा आपके पास, 7.94 नूटन आदेगा, और T2, T1 की वेल्यू इस equation के अंदर अगर पूट कर देंगे, तो यह अपने पास आदेगा, 3.03 नूटन, ठीक है बच्चो, तो यह अपना option आदेगा, यहां पर, तो कौन सा option अपना fit weight रहा है, बता हो, 7.94 और 3.03, अल्मॉस्ट यह approximated वेल्यू आएगी, थोड़ा बहु डिफ्रेंस आ सकता है, तो यहां पर C option है, यह अपना best option है, ओके, चलिए, आगे बढ़ता है, Q10 की तरफ, Q10, क्या कर रहा है, देखो, पार्डिकलों मास आइं मूज इने स्टेट लाइन, अंडर दा इंफ्लेंस ऑप इस सटेन फॉर्स, सच तेट पावर की डिलीवर्ड, तो इट रिमेंस कॉंस्टेंट, पावर कॉ क्या था, मास इंटू एक्सलरेशन, इंटू वेलोसिटी हो गया, और M को M लिख देंगे, V को V लिख देंगे, A को आपन क्या लिख सकते हैं, यहां से, डीवी अपॉन, डीटी हो गया, तो यहां से, V इंटू डीवी, इंटू क्या देगा, बतो, P by M, इंटू डीटी हो ग इंटू बराबर, इसको अपन बॉल सकते हैं, P T divided by M हो जाएगा, तो यहां से, क्या बन जाएगा, बतो, V बराबर, 2 P T by M, तो 2 P by M, इसको रूट के अंदर लिख दो, और T यह न, इसको अपन बॉल लेंगे, T की पाउर 1 by 2 आगया, और V को डेफिनेटली अपन क्या लिख T की पाउर क्या देगा, आपके पास, 1 by 2, DT, इंटीग्रेशन कर देते हैं, दोनों तरब से, ठीक है न, तो DX का इंटीग्रेशन क्या देगा, तो X बराबर, यह बन जाएगा, 2 P by M, इसका तो रूट हो गया, और इसके बाद में, T की पाउर 1 by 2 का इंटीग्रेशन आपको करना है, तो क्या बन देगा, आपके पास, T की पाउर 1 by 2, प्लस 1 कितना देगा, 3 by 2, अपन, अपन में क्या देगा, 3 by 2, तो यह आपके पास, 3 by 2 आगया, अब देगो दान से, रूट के अंदर लेके चलते हैं, इसको आपन, तो रूट के अंदर देगा, 4, 4 into 2 कितना देग देगा, 8, P, T की पाउर 3 by 3, अपन कितना देगा, 3, 9 बन देगा, 9 M, तो क्या बन देगा, बतो, 8 P, T क्यूब अपन, 9 M, इसकी पाउर कितना देगी, 1 by 2, रूट है न, 8 P, T क्यूब अपन, 9 M, ओप्शन D, आपके यहां पर करेक्ट हो जाएगा, भी, चलिए, नेक्स्ट क्यूशन पर चलते हैं, तो नेक्स्ट क्या करा है, ध्यान से देखना देखो, एप बुलट इस फाइड वर्टिकली अफ, विद हाफ, the escape speed from the surface of the earth, the maximum altitude reached, तो यहां पर अपने को इसकी maximum height अपने को यहां पर calculate करनी है, तो देखो, V बराबर कितना देर का आपको बता हो, VE by 2 देर का है, और VE, escape velocity, सब को पता है, रूट टू जी आर, आर यहां पर radius ओपर था है, divided by 2 हो गया, अब यहां पर VE का एक formula होता है, तो VE का क्या formula होता है, यह आपके पास रूट टू जी एच, अपोन क्या होता है, वन प्लस एच बई आर, इसका रूट हो गया, अब यदि अपन इसका square कर देंगे, तो square कर देंगे, तो क्या बनजेगा, बतो, square कर देंगे, तो यह बनजेगा, आपके पास रूट जी आर, और divided by क्या बनजेगा, बतो, 2 का square 4 हो गया, और बराबर, इसको अपन बोल सकते हैं, 2GH अपन 1 प्लस H अपन R हो गया, यहां पर 2G से, 2G को cancel out कर देते हैं, ओके, और चलो, cross multiply करते हैं, तो cross multiply करेंगे, तो क्या बनजेगा, पके पास 4H, तो यह देगा, 4H बराबर, R से multiply कर दे, तो R into 1 कितना देगा, R, और प्लस, H by R को R से multiply कर दोगे, तो यह क्या बन जाएगा, बतो, H हो गया, तो 3H, इकोष्टू क्या देगा, R, और H इकोष्टू क्या देगा, आपके पास R divided by 3, यह इसका maximum altitude आ जाएगा, तो आपका option A, यहां पर correct हो जाएगा, ठीक है, चलिए बच्चो, आगे बढ़ता है फिर आपन, next question क्या कर देखो, यह कर रहा है कि a can is a hollow cylinder of radius R and height edge, its ends are sealed with circular sheets of the same material, the can is made of thin sheet metal of aerial mass density sigma kilogram per matrix कर, moment of inertia of this closed can about its vertical axis of symmetry, यह जो given axis से इसके बाउट इसका moment of inertia है, यहां पर आपको calculate करना है, तो first of all ज्यान से देखना देखो, आईए कोश्ट हो, यह इसका जो, यह बाली जो face है, इसका मास्ट मैं capital M लिख देता हूँ, यह जो disc है, circular face, small M, और इसका मास्ट भी कितना हो देखाभी, small M हो देगा, radius इसकी R है, तो यहां पर यह जो एक तो अपने पास हो, hollow cylinder हो गया, तो hollow cylinder का मास्ट हो, M, तो इसका moment of inertia यह देगा, plus, अब यह अपने पास radius का है, यह भी अपने पास radius का है, एक radius का कितना होता है अब दो, M, R is square by two, ठीक है ना, तो दो radius का क्या देगा अब दो, इसको आपन बोल सकते हैं, two M, R is square by क्या देगा अब दो, two देगा, तो टू से यहां पर टू अपन के एंसी लाउट कर देंगे मैपनकी मच तो म्स आयए को अब मार्व कृट Psal एम प्लस क्या देगा ऊपके पास इसमॉल एम इंटु ऑर आड़ेंगा यहां पहरे ठीक है अब लिप sırव यहां से आपने बात करते मस की बात करते हैं में म् recommended सुआ क एरिया कितना देगा यह आपके पास जो कड़ सर्फेस है तो कड़ सर्फेस का एरिया कितना देगा तो टू पाइर इंटु एच यह देगा आपके पास टू पाइर इंटु एच देगा और स्मॉल एम बराबर कितना देगा बतो सिग्मा इंटु एरिया एरिया कितना देगा थिक लख कि कीप्टल म कितना किंधिक अ तो कीफ़्ट आरहने किक आ यह कि elf इन टुक्य अ क्या अकपस है किर सिंका अब यहां से ऑई ब्रभर क्या को मना सकता है मतो देखो, पाई इसमें भी है, इसमें भी ए, पाई सीगमा ठीक है ना? और एक अपने पास कया देगा? पतbahnो? पाई-जीगमा और यका कि आर भी अपने का निका लेते हैं यहां से यह आर एक आर भी यहां से काउन देगा, तो क्या बन देगा आपके पास है पाई इसके बाद में सिग्मा और इसके बाद में आर इसक्वार इंटू आर क्या बन देगा पाई सिग्मा यह आर क्यूब आ गया ठीक है ना यहां से अपने पास ही क्या बन देगा बतो टू एच प्लस क्या बन देगा बतो आर यह अपना रहा रहा है तो पाई सिगमा आर क्यूव तो एच प्लस आर यहां पर अपना तो सी ओप्शन है वो करेक्ट जा रहा है ठीक है ना चलिए भी अगले क्यूशन की तरफ रूख करते हैं अपन नेक्स्ट क्या कर रहा है देखो द्यान से यह कर रहा है कि ए पार्टिकलो मास M is revolving in a horizontal circle on a frictionless horizontal table with the help of a string tied to it and passing through a hole at the center of the table to equal masses capital M are attached to the other end of the string as on if one of the hanging mass M is removed gently the radius of the circular motion of M is small M. सुनो द्यान से देखना देखो यहां पर definitely यहां पर कुछ tension लग रहा है ठीक है ना और यह इसके radius आपके पास R होगी अब एक बात तो यहां पर जो tension है यह जो tension लग रहा है इस string के अंदर tension tension की जो line of action यहां पर center से पास कर रही है यहां पर कंजर रहेगा तो first of all आपन लिख देते हैं वाई conservation of angular momentum लोग तो यह तो आपन जानते हैं सब्सक्राइब है तो यह चीज़ हो गहीं लिए एक अपन बात करते हैं कि आपन क्या गड़ते इस tension को क्या कर देते हैं tension को अपने पहले अपने अपने तेंशन ट्यूप अब टेंशन को आपन क्या कर देते हाप कर देते हैं इस ट्रिंग पर अंदर की तरफ जो लग रहा है ना टेंशन वो टेंशनी किस्ट क्या प्रवाडिकर रहा है सेंटीपिटल फोर्स तो टेंशन बराबर कीया देगा आपके पास तो यहां से आपना लिख सकते हैं टी डिरेक्ली प्रपोस्ट ना टू वी स्क्रापन क्या देगा बतो आर डिरेक्ली प्रपोस्ट ना टू वी क्या देगा इन्वर्सली प्रपोस्ट ना टू आर तो वी स्कॉर क्या देगा आपके पास वन अपन आरी स्कॉर इंटू आर क्या आपके पास RQ हो देगा ठीक है ना अब यहां से आपन क्या लिख सकते हैं आर डायरेक्टली प्रपोस्टनर टू कि वन अपॉन टी की पावर क्या देगा आपके पास वन भाई थ्री हो देगा भी ठीक है ना अब यहां से आपना लिख सकते हैं कि टू अपोन र 1 बदभन कि देगा बताओ घीवन अप्वाउन अपन टी कि इसकी पाउर क्या देगा बतो वं wsz धर गये ठीक ना बराबर है अब यहां से पिसे ऑस पीवन कितना था आपके पास समत documents कि दू कि कि इन मोटकर दिया प्मस को बर दिय पाओर जैगे तो यह देगा अपके पास 2 की पाउर कितना देखाओ 1 2 3 आदेगा ठीक अगर इसको अगर अपने पास तो 1.260 अब यहांसे अपने पास जो रट 2 वो कितना देगा बताओ 1.260 इंटु क्या देगा बतो भाग कि अर्वन अदेगा भी ठीक ना तो यहां से अपने पास पर जो वेल्यू है वह कितने हो जाएगी यह हो जाएगी इंक्रीजेज पाइए फेक्टर ओफ 1.260 तो ओप्शन भी यहां पर आपका बच्चों करेक्ट चला जाएगा ठीक है ना कि चलिए नेक्स्ट कुश्चन की तरफ चलते हैं अपन नेक्स्ट कुश्चन क्या कर रहा देखो थ्री इस्टार्स ऑफ इक्वल मास्स एं रोटेट इन इस सर्कुलर फाथ ओप रेडिस अबॉट दे सेंट्रों मास सस्टेट इस्टार्स आलवेज डिमें इक्वी डिस्टेंस फ्रॉम इस अधर देखो ऐसा है कि आपने इस परकार स मास्स भी कितना देखा एम इसका मास्स भी हो गया इसका मास्स भी हो जाएगा यहां पर मान दो कि यह जो ट्रैंगल बन रहा है इसकी साइड कितने हैं और इसके बाद इसकी जो रेडियस है ना वह आपको यहां पर स्मॉल आर बोलर का है अब एक बातों यहां से आपन क्या रूट्टी बैस्टी इक कोश्चंट कितना प्यां के पास बOOOOOOOO yeah सिखया बैस्ट कितना देगा यह देगा आपके पास रूप 3R हो गया अब एक बाद तो इस पर इस पार्टिकल पर इसका फॉर्स भी कितना अभी F है और इसका फॉर्स भी कितना देगा F हो देगा तो यहां पर जो F है उस F को अपन क्या लिख सकते है F एकुश टू जी एम स्क्वार अपॉन क्या हो देग था तो गिरिसा हाए और अप इस पर नेट फॉर्स कितना हो देगा नेट फॉर्स इन दोनों के रिजल्टन इधर की तरफ आदेगा तो यह बंज़िगा आपके पास F नेट और F नेट कितना देगा दो रूट थ्ली टाइमस ओ व एफ हो गया और रूट थ्ली टाइम्स तो यह बंज़ेगा आपके पास m omega square r k तो m omega square r k बराबर हो जाएगा भी ठीक है ना अब यहां से इसको आपन solve करते हैं तो m से आपन m को cancel out कर देंगे तो आपके पास omega square बराबर कितना देगा बताओ omega square equals 2 देगा g m square एक m बचेगा g m upon यह बंज़ेगा आपके पास root 3 r square into r क्या देगा आपके पास r cube आ गया omega equals 2 कितना देगा बताओ gm upon root 3 r cube और इसके बाद इसकी power कितना देगी बताओ 1 by 2 आजएगी क्या बन जाएगा बताओ gm upon root 3 r cube power 1 by 2 option यहां पर d आपका correct चला देगा भी है okey चलिए इसके बाद next question के तरफ जलते है अपन next question क्या कर रहे the density of liquid is row at the surface the bulk modulus of the liquid is b the increase delta row in the density of the liquid at the depth h from the surface कि देखो सुनो भी है यहां से अपन लिख सकते है फर्स्ट बोल जो बी है बी को आपन क्या लिख सकते हैं तो तो B बराबर माइनस का डेल्टा पी अपॉन में क्या देगा आपके पास डेल्टा वी अपॉन में वी आदेगा भी तो यहां से आपके पास जो डेल्टा पी है उस डेल्टा पी को अपन क्या लिख सकते हैं बताओ माइनस का बी इंटू कि यह देगा आपके पास डेल्टा वी अपन पी आ गया भी है अब सुनो भी अपन जानते हैं कि मास यह कुछ तो क्या होता है तो वोल्यूम इंटू डेंसिटी मास क्या रहता है इसका कौषटे डिफ्रएंससेंट क्या देगा है जीरो टो वी डेल्ट म अप्लस रों डेल्टा वी को सिद्वियों याँ सफकर लंब यूफ सकते हैं माइनस का डेल्टा रों अपन रों यह ऑगया है और डेल्टा अपया उपन जानती है है क्या होता है अभी प्रेसर में डिफ्रेंस आजाता है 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 हाई की वज़ा से रो जीएच ये किष्टु बी माइनस माइनस तो प्लस देगा है इंटु क्या देगा आपके पास रीड़ा रो अपोन में रो आगया अब यहां से एक डेल्टा छॉपकर करना है तो एक कितना देगा बतो यह दीचा आपके पास रौ स्कुरर घ बbern Turkey आज पास एक डीवाड़ाइड बएड बाई क्या देगा आके आपके पास संट इभी यह का अनसर देगा तो रो स्कुरर जी एच डीवाड़डिड बई बी आपका यौ पर से करेक्ट देगा हूं तो क्यूशन नमर 15 अपना सोल हो चुग है नेक्स्ट क्यूशन की तरब चलते हैं क्यूशन नमर 16 यह क्या कर रहा है ज्यान से देखना देखों यह कर रहा है कि वोटर फ्लॉज होज एट 1.2 मिटर पर सेकेंड थूए होज ऑफ डायमेटर 1.59 सेंटीमेटर ठीक है ना ताइम रिक्वाइट तो फिले सिलिंड्रिगल कंटेंडर ऑप रेडियेस्ट 2 मिटर तो ए हाइट ऑफ 1.25 मिटर विल बी नियर ली यहां से देखना देखो आपन बात करते हैं सिक अब यहां पर इसका जो वौल्यूम है वौल्यूम कितना लेका अहीड तो एरिए कितना देखा आपके पास ना, पाल और इसका इस की रेडियेस्ट देरी प्तो तो मिट्रिस के रेडिस दे रहे किये तो पाई तो आर स्क्वेर यांगे टू स्क्वेर की एरिया हो गया और हाइड कितने हो जाएगी आपके पास 1.25 मिट्र ठीक है ना यह वोल्यूम हो गया आपको टाइम डिटी इसको टी लिग देता है यह टी अपने को केलिट करना है बर एक के पास पाई डाइमेटर कितना देगा बताओ 1.59 डिवेड़ेड बैजिए आपके पास तू ठीक है ना रेडिस आगी इसका स्कुर कर दिया सेंटिमेटर स्क्वेर टेंट टूझी पाउर मैनस का फॉर कर दोगे मेंटर स्कुर अदेगा इस पीड कितने देर कि आपको तो यह दे रहे हैं वाइस से पाइच को केंचिल अउट कर देंगे और उसे टाइम अपने पास में सेकिंड में और इसको 30Art इस संट्टेट से डिवायड कर देंगे तो टाइम अपने पास और वस्ते देगा तो कितने आऄ देगा 18.3 यह आपके पास टाइम आ गया तो इसका ओप्शन अब वो क्या क्या हो जाएगा यहां पर करेक्ट हो जाएगा भी चलिए बच्छों नेक्स्ट कुछन देखते हैं अब अब पन अब स्राउंडिंग टेंपरेश इस 27 डिग्री सेंटीगेड दे फ्रिक्वेंसी हैड बाइड ट्रक ड्राइवर इस दे कार पासे दियान से देखना देखो बच्छों देखो फर्स्ट फॉफ यहां पर जो टेंपरेशर वो अपने को देर करें 27 डिग्री सेंटीड तो एक आपके पास जो वी नॉट है यह आपको पता है जिरो डिग्री सेंटीग्रेड पे 332 प्लस 0.61 इंटु टी और टी कितना देखा आपके पास 27 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया इसको सोल कर दोगे तो ओल्मोस्ट आपके पास में 348 मिटर पर सेकेंड यह स्पीड आप साउं डिग्रीड फिर्केंशी अब देखो किया पर यह अपने पास अट्रक हो गया है ठीक है ना तो जो कार है वह इसको इस प्रकास एक परोच करती है ठीक है और ट्रक है यह इसके अपर डिरेक्स नूग कर रहा है तो जो कार है उसकी स्पीड कितने हो जाएगी 108 तो 108 किलोमेट इसके इसको 5 x 18 से मिल्लिप्लाइब कर दोगे तो यह आपके पास इसको तेने पर देगा 20 मेटर पर सब्सक्राइब इसकी जो फ्रिक्वेंसी है कितने देर के आपको बताऊ 800 दे किए अब यह कितनी फ्रिक्वेंची सुने का बताओ इसको आपने एफ डेस इकोश्टो कितना देगा एफ 800 और इस्पीड आप साउंड कितना देगा 348 और डिवाइद भाई 348 ऑबजरवर यहां पर कौन है यह तो सोर्स है यह ऑबजरवर है तो ऑबजरवर यहां पर पास प इस हट्स आगया ओके इसके बाइद अब सुनों यह जब इसको पार करके चला जाएगा तो ट्रक्व पहुंच जाएगा इस प्रकार से यहां पर और कार यहां पर आजाएगी तो कार की जो स्पीड है वह कितने देए कि आपको 20 जा रही है और कार का जो साहरे न है उसकी फ हैट्स हो गई फ्रिक्वेंसी और यहां से आपके पास एफ डबल डेस बोल दो इसको आप पार करने के बाद में 800 और 348 इसके बाद माइनस क्या देगा 20 अपन क्या देगा 348 और यहां पर प्लस क्या देगा बतो 30 हो गया और इसको अगर आप लोगे तो यह आपके पास देगा 694 है ठीक है ना और दोनों का अगर आप डिफ्रेंस कर दोगे तो डिफ्रेंस कितना देगा तो डेल्टा एप बताऊ तो यहां पर आपा लिख सकते हैं डेल्टा अए बराबर एप डेस मैनस एफ डबल डेस यह दिए आपके पास 926 मैनस 694 और जिसको पर आपन सौल कर रेंगे तो यह आपके पास तीट्र तो पार करने से हेंक्स वर्टिगली टाइम नीडेड फोर ट्रांसवर्स पल्स टू ट्रेवल फ्रोम इट्स बोटम एंड तुदे सपोर्टीज देखो यहां पर इस प्रगार से अपने पास में कोई एक रोफ है और इसके अंदर है क्या कर दें नीचे एक ट्रांसवर्स पल्स है वह अफने जन्रेट कर दिया आपको बताएकि एकस टिस्टेंस पे यहंपे यहां से एकस टिस्टेंस पे अगर आपन टेंसडी संगी बात करते हैं टोटल मांस कितना म क्या टोलेंद लो Еल brightly गया X length है X into G कर देंगे तो यह यहां पर 10 दो देगा ठीक है ना और इसके बार में इसको सकते आए इंवल को मू बोल देंगे mu X into G यहां पर क्या देंगे linear mass density बोल देंगे और वी बराबर क्या देंगा 가 teafone मyö होगा तो किया देखार आपके पास root zer Michean 24 गया और भी को आपन क्या लीख सकते हैं बताओ यहांपे दी X आपन मैं कि यदेखांगा 한Pad अगया और एकस कि पर 1 divided वाइट मैन्स मैट वाइट है तो एकस कि पर मैंनस का 1 by 2 into क्या देगा dx आ गया और equals 2 क्या देगा बतो इसको आपन बहुत सकते हैं root g into क्या देगा dt दोनों तरफ से इसका integration कर देंगे t बराबर 0 पर x बराबर 0 था और t बराबर t पर x बराबर कितना देगा क्या देगा ठीक है ना अब यहां पर देखिएगा एक्स की पर माइनस 1 by 2 का integration करते हैं तो क्या बन देगा बतो इसको आपना बहुत सकते हैं two root of क्या देगा x हो गया और 0 to l बराबर क्या देगा आपके पास root g into t आ गया तो यहां से solve करने पर टी बराबर कितना देगा two root of l by g कितना टाइम लगजेगा इसको support तक कहुंचने में तो टी बराबर 0 पर यहां पर आपने जो pulse rate किया है वो टी गुश्टू two root of l by g पर यहां पर पहुंच जाएगा ठीक है ना तो two root of l by g यहां पर यह option आपका correct देगा ठीक है चले इसके बाद में आगे बढ़ते हैं आपन नेक्स्ट क्यूशन देखिएगा दा फिगर सोज एश्मूड टनल a-b लेंथ इसकी कितने देर की a-b टनल की 12 इनने युनिफर्म देंसिटी प्लेनेट से अर्थ और मास्ट केप्ला में रडिस केप्लार इस्मॉल बॉल ऑफ मास्ट स्मॉल में इस रिलीश्ट फॉम रेष्ट अड़ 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 टनल एक्स्ट्रेशन दू इसको एंड बी तक पहुंचने के लिए टाइम आपको यहां पर पहुंचने में कितना ताइम लगीगा ठीक है ना देखो यह प्रोब्लम आपने डेफिनेटली की होगी कि जैसे अर्थ है कि इस अर्थ के डाइमेटर के अलोंग जैसे आपने टनल बना दी ठीक है ना इसके अंदर अगर आपने किसी भी पार्टिकल को रिलीस कर दिया तो रिलीस कर दिया तो पार्टिकल यहां पर SSM करेगा और इस SSM का जो टाइम पीड है और टी कुश्टू कितना देगा बताओ कि अपके बटे आपके पास 2πिय, Route OFF Rût लहीं और आपको आपके और ऑप और एक बात हो रहे है कि यह जो आपने टनल बनाए वह चाहिए डाइमेटर के अलोंग बना दो झाहिए किसी कोड के लगन बना दो ह। ठीक है ना यहां पर आप बना दो कही कर भी बना दो टनल ठीक है ना चाहिए आप यहां पर बना दो टनल कहीं पर भी बना दो चाहिए कोई सी भी टनल अगर आप बना दोगे तो टाइम पर डबो क्या रहेगा भी सेम रहेगा ठीक है ना तो इसको आपन बोल सकते हैं कि इंडिफेंडेंट कि फ्रॉंब दैए पोजिस्न आफ बनन तो टनल तो कि पॉजिशन सी इंडिफेंडर रहाएगा अब इसको आपको एससे बी तक पहुचाना है अब एससे बी तक पहुचने के से लिए टाइम यह आपको पताई Yे भी यह बी एक्स्ट्रेम होगा बीच में यहां पर आपको मीन पूजिशन प्राफ्त होने वाद है टो एक्स्ट्रिम से एक्स्ट्रिम जैने में टाइम कितना लगता है टी बाई टू टाइम लगता यह आपका यहां पर करेक्ट हो जाएगा ठीक है ना ओके हैं अगला क्यूशन देखते हैं अपन क्यूशन नमर 20 चलिए बच्चों इसके बाद में क्यूशन नमर 20 देखते हैं क्यूशन लोग बेस टैन क्या अपन क्या डेका प्रवासाइन अगया इसको अपन एट बोल देंगे यहां से शल कर दोगे तो आउन एक उस्ट किटना क्या प्रवासा और इनंटो क्या तो इन्टा प्हिपास आई नोट आ गया है और इसी प्रकार से दोदयाई से है यह यह कह रहा है कि दूसरे speaker को अगर आपने on कर दिए एस्टूई switched on तो कितना देगी 85 decibel हो देगी ल्टू कितना देगा आपके पास 85 इकोस्टू 10 कि यह आपके पास लोगवेश 10 कि आई टू आपन कि आपके पास आई नोट हो गया और यहां से आपके पास में क्या बंदेगा बता हो 85 आगया तो सॉल करो गिना तो 8.85 इवादिद बैटेट ने एट पॉंट फाइफ बराबर कितना देगा आपके पास लोगवेश 10 कि आए पॉर आप ऑन क्या देगा है आपके पास आग गया तो यहांसे आपके पास जो आई टू-एप टू को इन्स टू-टू-था走्ट इं-टू-ःग्वन-टी-था इन्टू-टू-टू-ग। तो 10 to the power 8 और प्लस कितना आपके पास है 10 to the power 8.5 तो यह देखा आपके पास है 10 to the power 8.5 ताइम सौफ है आई नोट आगया ठीक है ना और यदी इसको आप सोल करोगे तो यह आपके पास है कितना देखा तो 4.16 into 10 to the power 8 टाइम सौफ आई नोट आगया अब अगर आप लाउडनेस केल्कुलेट करोगे तो 10 किया देखा आपके पास है लोग बेश 10 आई नेट कितना देखा बतो 4.16 into 10 to the power 8 आई नोट डिवाइड बाई किया देगा आपके पास आई नोट आगया आई नोट से आई नोट को आपन केंसल आउट कर देंगे और 4.16 into 10 to the power 8 इसका अगर आपन लोग लेंगे तो यह आपके पास आजएका 86 8.6 आगया तो इसको 10 से मुल्टिप्लाइ कर देंगे 86.19 यह डेसिबल आदेगा ठीक है ना तो 86.2 डेसिबल यह बी ऑप्शन आपके यहां पर करेक्ट सब्सक्राइब ठीक है ना चलिए बच्चों अगला क्यूशन आपन देखते हैं क्यूशन हमें 21 क्या कर रहा देखो य ठीक है ना अब सुनों भी कोलाइट स्फिरे मासलेस पेन तो यह जो पैन पी यह यह क्या भी मासलेस है ठीक है ना यानि यहां पर किसी भी प्रकार की एनर्जी का लोस नहीं होना है एट औरीजन एंड इस्टिक्स टूइट दपैन इस कनेक्टेट एड़ एंड और इस प्रिंग और फोर्स कॉंस्टेट के कुश्ट तो 32 नूटन पर मिटर एस सॉनिंट फिगर आप देग्लोग क्लाइट तर इस प्लेस्मेंट एज़ फंक्षून आप टी कि एक ती के फंक्षन में इस ब्लोग का आपको डिस्प्ले सिम्मेंट आपको बताना है तो यह आपके पास एक्स ब्राबबर 0 है तो टी ब्राबर 0 पर आना एक्स एक्षट पर हम शिक्स टिरो सिग श्र्ट करता है इसके बाद में यह आई सेख फेज और विबढ़बर 0 पर एक्स परवर 0 है इनिसेल फेज फाई कितना आपके पास जीरो स्क्रूंद यह बंजेगा आपके पास X साइण इंक यह तो ओमेगा कि आपके पास ओमेगा स्ट्रू क्या होता है जो घराब प्रूट आप के बाई M कितना हो पास थार्टीटू अँए कितना हो पॉंट फाइफ सिक्स्तिफॉर यह अपके पास एट ओमेगा देगा इसकी काई नेडी केनेटी कर दो काई चिपटना दिपलोग की तो हाफ लोक का एकका थर्टीट इंट एकसी स्क्वार मेक्सिमम् स्वेश्मेंट एक एक इस्क कर देंगा सैग्ञा मेटर। गया एट ओमेगा टी हो गया ठीक है ना तो जिरो पॉइंट टू फाइफ साइन एटी मिटर भी ओप्शन इसका क्रेप चला जाएगा ठीक है बिच्छो इसके बाद अगला क्यूशन अपने देखते हैं देखो क्या कर रहा है यह कर रहा है कि वीच ओफ फॉलोविंग फंक्शन दस नौट रिफ्रेजेंट ट्रेवलिंग वेव देखो द्यान से यहां पर यह वाला जो फंक्शन है कि आपके पास साइनी स्कॉर थीटा है तो साइन हाँ पर क्या बन जाएगे ए विकॉस यह क्या बंद रही की एक स्माय ओमेगाही इसका स्वार यही क्या ओथ ट्रेव लिंग का फंक्शन बनता है यहां पर दोना है कि एक स्कॉर मानरिस ओमेगाटिट स्कॉर यह ट्रेवलिंग और मियों का संव क्यों आए वेव का जो फंक्शन अभी इसको यह डिफाइन नहीं करता है इस कंट से यह हो जाएगा इस कंट सब्सक्राइब इसके बाद नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं फिर अपन देखो क्या करें तू कार्णोट हीट इंजन सार्क नेक्टेडिन सीरी सप्रेट दसिंग फिस्ट इंजन इस हीट सोर्स आप शेकेंट एफिएंशे इंजन सार इटावन इटाट डिश्टीव डेसपेक्टिवी नेट इफिसेंसी इटाओ भूब गिव बात सुनो भी देखो सब से पहले आपके पास यह आपक यहां का Temperature कितना देगा t2 हो गया और यहां का Temperature क्या देगा t3 यहां से यह क्या करता है क्च कितनी हीट देता है क्यों हीट देता है इसके बाद कुछ तो यह क्या करता है वक्डन करता है डबलुवन और कुछ हीट इसको देता है क्यूटू और यही जो हीट ना यह इसको मिल जाती है क्यूटू हीट इसको मिल गी और फिर उसके बाद इससे यह क्या करता है कुछ efficiency one minus इसको आपने बोलेंगे टीटू आपन क्या देगा बतो टीवन हो गया ठीक है ना अब यहां से जो टीटू आपने टीवन है कि टू आपने टीवन इक वेक्ष्टू कितना हो तो वन मैनेश क्या देगा बतो इटावन हो गया इसकी जो efficiency कि आपने बात करते हैं इस वाले इंजन की efficiency यह क्या देगी बताओ इटा-2 इसको आपने बोलेंगे इटा-2 इकोश्ट्व क्या देगा बताओ वन माइनस टी-3 अपॉन क्या देगा बताओ अब सुनो भी आपके पास यह जो अब यहां से आपके पास जो टी-3 अपॉन टी-1 एकोश्ट्व क्या देगा वन माइनस इसको अब देखिएगा यहां पर यहां पर अपने वो टी-3 अपॉन के लिए इसके लिए अपने काम करते हैं इसको बोल दो तो इक्वेशन वन बोल दो इसको आप इसको आपने बोल देते हैं अगर आपने एक्वेशन वन और एक्वेशन टू को मल्टिप्लाइए कर दिया तो यहां पर आपके पास नहीं देखो देंसे टी-3 अपॉन टी-2 तो टी-2 से टी-2 कर जाएगा ठीक है ना तो टी-3 अप टी-3 अपॉन टी-1 इसको आपने बोल देंगे वन माइनस क्या देगा बताओ इटा हो देगा ठीक है ना तो आपको यहां पर इटा की वेल्यू केल्किलेट करनी है एक बार एक काम करते हैं इन दोनों को मल्टिप्लाइए कर देते हैं ठीक है ना सबसे पहले वन को आपन इ इंटू क्या देगा इटाटू इकोश्टू क्या देगा बताओ वन मैनस क्या देगा इटा यहां पर यह जो वन है इस वन को आपन इस वन से कैंसी लाओ कर देंगे तो उधर की तरफ क्या बन देगा आपके पास माइनस का इटा बन गया तो यहां से माइनस से मल्टिप्ला कर देते हैं तो मैंने से मल्टिप्लाई कर दो कि क्या बंज़ेगा आपके पास N1 और प्लस क्या देगा बताओ N2 माइनस क्या देगा आपके पास N1 कि प्लस इता टू को आप कोमल लिलो हम लगा तो 1-4 प्लस लिए अपके पास इता हरा गया है सभी बात है चलिए बच्चों क्यों से नमर 24 की बात करते है अपन यह कर रहा है कि एन एर बबल ओप रेडिस्ट टू एमम एट डेफ्ट ट्वन्टी मेटर बिलो दा सर्फेस ऑफ वोटर एट टेंप्रेचर ओप एडिरी सेंटिग्रेड राइजेश टू सर्फेस वें दे टेंप्रेचर इस शिक्स्टिंड डिए सेंटिग्रेट नेगलेटिंग इफेक्ट ऑफ सर्फेस टेंशन दा रेडिस अब बबल एड़ दे सर्फेस इस एस्टिमेटेट टूदी लेगो बच्चो सर्फेस टेंशन उसका इफेक्ट अपने को यहां पे कंसिडर करना नहीं है तो यहां पर एक चीज अपने समझ में आती ही कि जैसे मतलब बबल सबसे पहले जो बबल कहां पर था बता हो यहां पर पर चीस और गायोंद लेसिग्त होगी chị आप यहां पर प्रसर कितना करती वींट और ему यहां प्रेसे कितना बीड टू झालिआ झिदा ट् casi देगा अब आप यहां पर इसके अंदर गेस के जो मॉल से उनको आपन कंजर कर सकते हैं क्योंकि इसके अंदर जो अमांट अपके से वह यहां पर कॉंश्टर रहेगी है आपन मौल सकते हैं कि एनवन इकोष्ट क्या देगा आपके पास तो प्लस क्या देगा आपके पास रो जी एच ठीक है ना और इंटु वोल्यूम कितना देगा तो फोर बै थ्री पाई आर क्यूब इसको आपन बोल सकते हैं क्या बोलेंगे बतो आरवन क्यूब अपन टेंप्रेचर कितना देगा बतो पीवन बराबर जब यहां पर पहुंच कर देते हैं तो पीनोट एटमस्प्रेचर कितना होता है तो प्लस रो कितना होता पानी कर टेंट दी पावर 3 जी 10 हो गया तेंट दी पूर 4 और एच कितना होदेगा आपके पास ट्वल ठीक है ना इसको आपन बोल सकते हैं 1.2 इंटु किया अदेगा आपके पास रो हो गया पहले जो टेंपरेचर है वह वहां पर कितना था एट डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा ठीक है ना तो कितना देगा तो यह देगा 273 और प्लस एट कर देंगे तो यह बन देगा आपके पास 281 हो गया इसके बाद हम बराबर है अब यहां पर चो प्रेसर अब हो हो गया तो 273 प्लस कितना देगा 16 तो कितना देगा 289 हो देगा यह देगा आपके पास 289 अब यह जो इसके अंदर सब कुछ अपने को गीवन है सब कुछ गीवन है क्यों जो आल्टू है ना वह अपने को पूछ रखाए तो यहां से अगर आप सोल कर दोगे ना सोल करने प इसके बाद में अगला क्यूशन आपन देखते हैं देखो क्या करें अगला क्यूशन कह रहा है कि टू सोब बबल सोप रेडिये एंड बी कॉलर्स टू फॉर्म ए सिंगल बबल ऑप रेडिये सी अंडर आई सो थर्मल कंडिशन इस पीए डैंदा सर्फेस टैंशन टी ऑप सुख बबल इस एकष्टन प्रेसर कितना भीणों को पीए देरों ए ठीक है ना तो अब इनkom прин kiya करते हैं यहां पे mix-up करते fucking कि इनको आपन यहां पर मिलाते हैं तो सुनो भी जान से देखना देखो मिलाएंगे तो आपन ऐसे देख सकते हैं कि पहला जो बबल है उसके अंदर जैसे number of malls प्लस क्या देगा आपके पास है दूसरे बबल के अंदर number of malls ठीक है ना और कि क्या देगा आपके पास में बताओ यह देगा आपके पास एन हो देगा number of malls को आपन यहां पर constant कर देगे अब यह कर रहा है कि आई सो थर्मल कंडिशन के अंदर मिलते हैं यह तो एनी कुष्ट्व कितना था पी वी अपन आर्टी होता है ती तो वैसे भी एन टू और एनी कुष्ट्व क्या देगा बतो पीवी एकोश्ट्व पीवन वीवन और प्लस क्या देगा बतो पीटू वीटू हो गया ठीक है यह चीज होगी यह कर रहा है कि ए और बी है और जो बबल बनता बाद में उसकी रेडिस कितना देगा आपके पास सी होगी तो प्लस एक्सिस प्रेशर कितना देगा आपके पास पी हो गया ठीक है और प्लस एक्सिस प्रेशर कितना देगा तो फोर्टी अपॉन आर होता है तो फोर्टी अपॉन सी हो गया ठीक है ना और इंटू वी कितना देगा तो फोर बै थ्री पाई सी क्यूब हो गया इसको आपन और प्लस इश को आपन बोलेंगे P B प्लस क्या देगा 40 by C, ठीक है ना इंटु क्या देगा है आपके पास में 40 upon C नहीं B, 40 upon B और यह बनादेगा आपके पास में B Q आ गया बिए अब इसके बाद है इश को अपने तो सोल करते हैं तो सोल्ड करेंगे तो आपने को क्या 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 करेंगे तो क्या बन जाएगा बताओ यहां पर यहां पर बन जाएगा आपके पास हैं सी क्यूब मतलब पी एंटु सी क्यूब पी एंटु माइनस किया देगा आपके पास हैं वी-QiWb हो गया, इसके बाद हैं बराबर, अब इसको इसके अंदर multiply कर दोगे, तो क्या बन जाएगा आपके पास बताओ, 4T into C square 4T into A square 4T into B square यहां से 4T को अपन कॉमन ले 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 लिया तो यह देगा A square plus क्या देगा आपके पास B square माइनस क्या देगा आपके पास C square देगा ठीक है ना अब यहां पर आपको surface tension calculate करना है surface tension क्या देगा आपके पास T बराबर तो इसको पूरे को इसके अपन में ले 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 जेंगे तो P upon 4 यहां आपके पास Tommy upon क्या देगा आपके पास 4 آगया और यहां देगा आपके पास C cube minus क्या देगा आपके पास A cube minus क्या देगा B cube upon A square plus B square minus C square ठीक है ना तो देखलो कॉन सांसर जा रहा है तो ट कुस्ट कितना देखा पी एंबीवाइब फोर फी एब फोर शी क्यूब मैनस एक क्यूब मैनस बी क्यूब A square plus B square minus C square तो यहां पर आपका option एक करेक्टर है भी, option A ही आपका करेक्टर हो जाएगा, ठीक है न, देखे बच्चों यह वाला क्या क्या कहा रहे है, an open-end organ pipe 30 cm length and a closed-end organ pipe 23 cm length, both of equal diameter are each sounding their first overtone and both are in unison at 1100 Hz, the speed of sound in air is estimated to be nearly, सबसे पहले आपने बात करते हैं open organ pipe की बात करते है, open organ pipe की जो first frequency है, ठीक है न, first case के अंदर क्या होता है, आपके पास लेंडा बैटू, और first overtone है, फंडामेटल frequency में लेंडा बैटू, और first overtone में कितना हो आपके पास है, two lambda by two, because to कितना हो आपके पास L, और plus इसके दो open-end है, ठीक है न, तो plus क्या देगा आपके पास two e हो जाएगा, ठीक है न, ये चीज़ होगी है, इसके बाद आपने बात करते हैं कि इसकी close organ pipe की बात करते हैं, यहां से आपने लिख सकते हैं कि lambda लिख दो, lambda equals two, इसकी length आपको देर की है, कितनी देर की आपको बतो, 30, और plus क्या दे frequency उसकी condition में, lambda by four, और first overtone की बात करा, तो three lambda by four, three lambda by four equals to क्या देगा, l, plus क्या देगा, आपके पास e हो गया, यहां से two है न, वो इसे multiply कर दो, ताकि two e बन जाए, तो यह बन जाएगा, आपके पास three lambda by two, बराबर, कितना हो देगा बतो, इसको आपन बोलेंगा, two l, plus क्या दे बराबर, कितना हो देगा, two l, इसकी जो लेंग था, वो कितने दे रिखिया, आप वो 23, तो इंटू two कितना हो देगा, 46, और plus क्या देगा, आपके पास two e हो गया, equation number two बन गया, इसके बादर सुनो, equation two में से आपन equation one को minus कर देते है, तो चलो two minus आपने one कर दिया, तो three lambda by two minus lambda बराबर, कितना हो देगा, two e सी तुई हो गया, 46 minus 36, यह से आपके पास लेंड़ा बरा बराब व कितना हो थे गगा, थेखना, देगा दो, true LE न, की और Pूाँको ekतना हो पास लेंड़ा इंटू क्या देगा, तो F हो गया, तो बराबर कितना देगा, देगा ठीजिए, इनि और अब यहां से आपके पास लेम्डा है वह कितना देगा बतो थर्टी टू यानि पॉइंट्री टू इन्टू यह क्या बन जाएगा आपके पास में फ्रिक्वेंसी कितने देगी बतो करें को यह करा कि दब फिगर सोज एंग बार एक्सवाइब नौन उनिफ्रम क्रॉस सेक्षण ठीक है नगो यहां पर तो क्रॉस सेक्षण क्या भी ज्यादार इधर की तरफ जाने पर क्रॉस सेक्षण अब हो क्या देगा करेगा स्टेडी इस्टेट में जितनी हीट इदर से CT T upon Dx होता है यह क्या देगा बताओ慢 के तो वैसे हैं आपका constant हो देगा खी bon appan क्या बल सकते हैं यहां पर एप इंटू क्या देगा बताओ dit अपॉन DxX कि क्या देगा क्या देगा हँस्ट हो गया इहां इधर से इधर की दरफ जा रहे हो तो definitely area of cross section बहुत क्या बतों कम हो रहा है और area of cross section कम हो रहा ना तो dt by जो dx ना वो क्या हो रहा है बतों ज्यादा पाइस लोप हो जो पाउल हो रही है ठीक है ना यहां पे minus sign आता है तो यहां पर भी अपन minus का लिक सकते हैं ठीक है तो slope negative negative हो ही स्लोप वो क्या हो रही है तो इंक्रीजिंग स्लोप का यह वाला ग्राफ बन जाएगा तो बी ऑप्सिन यहां पर आपका करेक्टा देगा भी ठीक है न इसके बाद नेक्स्ट आपन देखते हैं अगला क्या करा देखो यह कर रहा है कि एन आइडिल गेस एन मॉल्स इस इनिशिल एट प्रेशर पी एंड टेम्परेशर टी तो यह आपके पास प्रेशर पी हो गया और यह आपके पास है प्रेशर और वोल्यूम की बीच में ग्राब बना देता है इनिशिल जो प्रेशर वह कितना देख आपके पा रबास में V होगय माल दो ठीक है तो क्या कर रहा है देगो इनिशिल प्रेसर प्रेसर P टेंपरेशर T it is cooled आई फोर को आप कितना कर दो कि यह P by 4 कर दोगे यह P by 4 कर दिया आपने यहां से लेकर कि यहां तक इस के then expanded to a constant pressure so as to attend back to its initial temperature तो आपको बता है कि पीवी एकुस्ट्यों क्या होता एनार्टी तो पीवी बराबर क्या होता बता हो एनार्टी हो गया उसी टेंप्रेचर तक आपको लेके जाना है तो पीवी का प्रोड़क्ट आपको शेम करना भी ठीक है ना पहले प्रेसर कितना था पी प्रोड़ी ओगया इसपापन भॉल देंगे एक अब अगर आपको वगड़न केल्कुलेट करना है तो डेल्टा डबलू क्या थेगा थो डेल्टा डवलू एबी और प्लस क्या आपके पास डेल्टा डवलू वीसी हो गया एबी तो आपका आई इसो को रिक फोड़क प्रो आपके पास थ्री पीवी बैई फोर हो गया तो बराबर कितना देखा थ्री बैई फोर और पीवी को आपन क्या लेख सकते हैं बताओ अगले क्यूशन की तरफ चलते हैं अपन नेक्स्ट क्या कह रहा है देखो यह क्या क्या रहा है कि अज्यूंग्दा सन टूबी इस्पिरिकल बोडी रेडियस कितनी इसकी आरे से और सर्फिस टेंपरेश्टी तो बात सुना भी देखो अपन लिख सकते हैं कि इसकी जो इमीश इमिशी पाउर e कुष्ट कितना देखा बता इसको अब बहुक्तस के शिग्मा ठीकाह धूर वां गया औरrine पोर को कि होता हो दी क्या अपन क्या देगा बताओ तेक्ति हो गया ठीक है अब यहां पर आपन क्या लख सकते हैं बता हो बीए कुब इडी जो पावर है यह क्या पूछ क्या रखात आपको टॉटल रेडियासिन पावर आपको पूछ रखी है तो यह देगा आपके पास अबी क्यू आपान्डी टी ठीक है न इसको अपना बोलेंगे पी इमिटेड हो जाएगा यह कितनी पावर यहां पर इमिट कर रहे है कि कोश्ट क्या देगा आपके पास सिग्मा पी की पार फॉर इंटु एरिया से मल्टिप्लाइ करना पड़ीगा और संके सा इस्पेरिकल है तो एरिया कितना देगा फॉर पाई इंटु रेड ठीके ना और अर्थ है वो कितने दिष्ञिंस पर होँएगी बटाओ और लिगोक्या आपको पास आठीक बदेज करहने लिएमिटेमिकल एक यह न पर एक बात हो जो पी सीषफिट यह और वे को सिखन quarantine ब्राबार सीनुैंट पूर्छ की कि पार्पार ढ़र्णी यहां इंटू कितना हो देगा अब तो four pi rs square upon अब एक बात हूँ यह जो पूरी की पूरी radiations है कि इस पूरे sphere को मिलती है और रेडिस का जो sphere है ठीक है ना तो unit area को कितनी radiations मिलते माली यह बतो four pi into क्या देगा आपके पास r square into अब यह जो radiations है ना solar radiations वो किस पर जाके incident करती है अर्थ का मैं बड़ा diagram मना देता हूं यह अर्थ होगी ठीक है ना तो अर्थ पर इस प्रकार से radiations है ना यह incident करती है तो अर्थ का जो facing area है को facing area आपन लिख देंगे तो facing area कैसा हो देगा circular circle का area कितना देगा पाई into r square पाई into क्या देगा बतो रेडिस of earth का poly square हो देगा तो यहां पर आपन क्या करते हैं बतो four pi से four pi को cancel out कर देंगे तो क्या बन जाएगा आपके पास बतो sigma pi ठीक है ना तो sigma pi और इस के बाद में पाई आर एस स्क्वेर र इस्क्वेर ऑपन क्या देगा पके पास r square ठीक है ना तो कौन सा answer रहा है बतो यह देखते हैं देखें क्या करें है इसको हम बोलें सिग्मा-pi सब्सक्राइब यहां पर इसका जो फर्स्ट ऑप्शन ए है वो क्या हो देगा करेक्ट हो देगा चले बच्छों क्यों अमर अपन थर्टी देखते हैं देखों क्या करेंद फिगर सोज फाइब पॉइंट चार्जेज ऑन इस्टेट लाइन सेपरेशन बिटुन सक्सिसी चार् टाकि बाकी जितने भी चैर्ट शी चोंड अब बात करता हैं कि यहां पर उन माइक्रोकुला में इस पे पर जिडिखों कैसे हो सकता है बतायों है ब्यार्गों हमें इसका फॉर्स इण देगा तो इन दोनों की क Sag ना है कि दोनों की नियुrium मृंच यहां से बरादर है तबी इस पे force अब वो क्या हो सकता है भी जीरो हो सकता है ठीक है ना तो पहली बात तो अपने को पता से लगए कि Q1 और Q2 अब वो क्या हो जेंगे बतो बराबर हो जाएंगे बात नमर एक दूसरी बात सुनो भी अपन एक काम करते हैं अपन इस पर force जिरो कर देते हैं इस पर force अपन चेक करते हैं तो इस पर force कैसे चेक करते हैं बताओ इस two microgram पे ठीक है ना तो two microgram पे अपन force चेक करते हैं तो कैसे चेक करते हैं देखो यहां पे टू-액ू-कुलाम पे एक तो वन-्यू-कुलाम और टू- माइकुलाम इन दोनों का फोर्स लग रहा है वह किदर लग रहा है अब तो आपनों बॉल सकते हैं कि क्य को तो छोड़ दो सब में कटी जाएगा तो q1 कितना देगा आपके पास है 2 इस 1 का कितना देगा 2 into 1 q1 q2 upon r2 rr कितना देगा आपके पास है 4 r square plus इस 2 microgram को यह जो 2 है यह भी force लगा रहे है तो 2 into कितना देगा आपके पास है 2 upon distance कितना देगा 4 r 4 r का square कितना देगा तो 16 r square देगा ठीक है क्यानि जो 2 microgram इसको 1 microgram और 2 microgram दोनों रिपल्स कर रहे हैं अब अपन यह मानने दें q1 और q2 इसको क्या करें attract कर रहे है तो attraction का force बताता हो 2 into q1 भी कितना देगा क्यों मान दो ठीक है न और upon कितना देगा बताओ प्लस into q2 कितना देगा बतो q upon r square distance कितना देगा बतो q2 डिश्टेंस थ्री आर और कर square कितना देगा दो 9 r square ठीक है ना अपन टू-from r square को को क्या कर देगे यह बन जागा आपके पास प्लस क्या देगा बतूं वाई two को भी काट दिया अपने और आर स्कर को भी काट दिया तो two upon r square गया तो two by sixteen plus क्या देखा आपके पास one by eight आगया और equals two क्या देगा बतूं two upon r square q आगया और plus two upon r square पर कट गया उपर क्या देगा आपके पास है Q upon 9 आ गया तो Q upon 9 आ गया तो इसको आपन क्या बहुत सकते हैं 1 by 4 plus 1 by 8 equals to कितना देगा तो 3 by 8 आ गया ठीक है ना तो 3 by 8 equals to Q plus Q by 9 equals to equals to कितना देगा बता हो Q plus Q by 9 equals to देगा आपके पास है 10 Q divided by कि आपके पास 9 आ गया तो यहां से आपके पास है जो Q है Q equals to कितना देगा बता हो 27 upon कितना देगा आपके पास 80 माइक्रो कुलाम आ गया डेफिनेटी माइनेस का होगा क्योंकि आपने फॉर्स को पहली क्यूबन और क्यूटु का फॉर्स वो एक्ट्रेक्शन अपने कंसिडर किया है तो Q1 equals to Q2 कितना देगा माइनस का 27 upon 80 माइक्रो क्लम चार्ज या देगा भी तो फर्स्ट ओप्शन यहां पर आपका बन जाएगा इस कांस्वर तो बच्चों मैंने एक से लेकर कि तीस तकी क्यूशन आपके साथ में डिसक्स किया 1 to 30 और रिमेनिंग 31 to 60 तका जो पोर्शन है मेरे साथी परमोट धाका सर आपके साथ में डिसक्स करेंगे थेंक्यू वेरी मच्छ ओल्द पेश्ट हला वरीवन वैसल प्रमोट धाका टीम फिजिक्स CLC सीकर तो डियर इस सेशन में मैं आपके साथ का डिसक्स करने जा रहा हूं तो आई ये पीट का पेपर हुआ है 26th of November को उसका 31 से लेकर question number 60 तक का पाट है तो चलिए सर अपन question number 31 से start करते हैं इसमें बोला गया two equal blocks each of mass capital M hang on either side of a frictionless light pulley with a light string rider of mass small m is placed on one of the blocks when the system is released the block with rider distance a height capital H till the rider is caught by a ring that allows the block to pass through the system moves further distance capital D taking time T in such situation the acceleration due to gravity is the situation कुछ ऐसी है बिटा ये एक mass capital M है और यहां पर mass capital M और इसका एक rider है जिसका mass small m है ये पहले H इसको free fall होने दिया जाता है H distance तक यह यहां से यहां full करता है H distance तक fall करने के बाद यह जो rider वाला पार्ट है यह रिंग से caught हो जाता है उसके बाद capital M fall करता है तो अगला जो capital M जो अकेला capital M capital D distance जो travel करना है उस time duration को हमने small t का है और हमें acceleration due to gravity calculate करना है तो चलिए सबसे पहले अपन शुरू के small h distance तक में बात कर लेते हैं सुरू के small h distance में अपन इसका मास बोल सकते है capital M plus small m इसका मास हो गया capital M और यह बाली जो capital H distance fall होनी है इसके लिए हमने कहा कि sir acceleration की value आजाएगी small mg अपन 2 times of capital M plus small m h distance fall होने पर इसकी जो speed होगी V that will be under root 2 times of acceleration that one is mg upon twice of capital M plus small m into में capital H यह speed हो जाएगी उसके बाद दोनों तरफ capital M बचेगा तो यह constant velocity से move करेगा constant velocity से move करेगा तो distance travel करने में यदि time T है तो D is equals to BT तो हम V की value पूट करें V is 2mzh upon twice capital M plus small m into में time small t और मुझे G calculate करना है square कर देते D square यह data उदर multiply किया twice capital M plus small m divided by T square into में 2mh this one is acceleration due to gravity तो acceleration due to gravity आ रहा है 2 capital M plus small m d square by 2mg h into में T square तो यदि अपन options के साथ देखें तो first वला जो option है option A that is the correct answer तो question number 31 correct option is option A चलिए अगले question की बात करते हैं question number 32 में बोला गया है that a very small electric dipole of dipole moment P vector lies along the x-axis in a non uniform electric field electric field non uniform है c by x i cap है और हमें dipole पर force की value जो है वो calculate करके बतलानी है dipole पर force कितना आएगा ठीक है देखो dipole जो है वो non uniform electric field में रखा हुआ है और x-axis के लोंग रखा हुआ है lies along the x-axis और जैसे मालो मैंने कहा इस वाली situation पर placed है इस situation में यहां पर रखा हमें और इसका dipole moment जो है वो dipole moment P i cap है ठीक है तो non uniform electric field है तो इस पर जो force लगेगा यदि uniform electric field होता तब तो अपन बोल देते हैं इस पर जो force लग रहा होगा अब electric field के बारे में जब आब बात करोगे c by x i cap तो minus charge का x coordinate कम है तो इस पर electric field भी ज़्यादा होगा तो इस पर force ज़्यादा होगा इस वाले पर force कम होगा तो force का जो data जाना है वो मेरे पास सीधी सीधी बात इतनी सी है कि वह data मेरे पास minus i cap में जाएगा minus i cap में एक तो यह option भी नहीं है और यह वाला option भी नहीं है तो इनको तो बूल जाओ अब या तो मेरे पास b जाना या फिर d जाना है 0 मेरे पास आएगा नहीं यह मैं तुम्हें सीधा trick बता रहा हूँ जीरो तो होगा नहीं जीरो होगा नहीं इसका मतलब option भी जो है वो correct answer है एक तो हो गया यह वाला तरीका सभी दूसरे वाले तरीके में यदि मैं force के बारे में बात करूँ तो force की value जो अपन देते हैं वो dipole के लिए नुमेरिकली value के बारे में कि minus i cap तो आना ही आना है force जो दिया जाता ना वह अपन minus del u by del r से लिख सकते हैं डारेक्शन दोनों की सेम है तो जैसे ही differentiate करेंगे पी तो constant रह जाएगा अपना और electric में देखिए यह बोला गया है कि that a conducting thing is spherical cell of radii एंड गलत है यहां पर a and b has been charged with uniform surface charge density minus sigma on the inner and plus sigma on the outer surfaces then की inner surface जो उस पर charge है minus sigma outer surface जो उस पर charge है plus sigma और मुझे कुछ options के बारे में discussion करना है देखिए charges को लेकर यदि अपन discussion करें तो यदी conductor में ऐसी situation है कि इस वाली surface पर plus sigma की charge density है और inner surface पर minus sigma की charge density है तो यह केवल और केवल तभी possible है जब conductor के inside cavity में कोई न कोई चार्ज प्लिस किया जाए हमने का मालो कोई चार्ज रग दिया गया क्यों और यह दोनों एक दूसरे को बैलेंस करेंगे तो क्योंकि वेल्यू जो होगी मतलब inside the cavity that charge is sigma इंटू 4 पाई a square तो इसके according यदि मैं बात करता हूँ तो एक क्यों option there is a net charge electric net electric charge in the cavity and equal to this नहीं इसके equal नहीं आरा that is 4 pi sigma into a square तो 4th option तो गलत हो गया अब मुझे electric field के बारे में बात करनी है net charge on the spherical cell is 0 net charge भी 0 नहीं आएगा क्योंकि यह तो cancel out हो गया outer surface पर जो charge है total charge जो मेरे पास spherical surface पर आएगा that is sigma into 4 pi b square तो net charge 0 नहीं आएगा total charge क्यों total अपने पास निकल कर आगया अब देखिए outside the sphere यदि electric field की बात करें तो यह charge तो cancel out हो गया के वल यही charge बचा तो electric field जो निकल के आएगा that one is sigma into 4 pi b square this is the charge divided by 4 pi epsilon not into में r square तो आपका 4 pi cancel out हो गया this value comes as sigma b square divided by epsilon not r square तो यहां से यदि अपन देखें तो option जो second वाला जा रहा है कि radial electric field outside the cell वो field कुछ इस type से दिया जाएगा तो B और C में से B option जो है वो आपका correct answer है चलिए question number 33 के बाद question number 34 के बारे में बात करते है question number 34 है that a spherical conductor is charged up to a potential of 450 volt the potential outside the distance 15 cm from this surface is 300 volt कि एक spherical conductor है और इस पर potential जो है वो 450 volt का है मतलब KQY capital R की value जो है वो 450 है और surface से 15 cm distance पर मैंने का surface की यदि इसकी radius capital R है तो capital R plus small r small r is 15 cm this is 300 volt यह आपकी equation 1 है और यह equation 2 है ताक कि अपन radius calculate कर ले capital R plus small r upon capital R this ratio comes as 3 raise to 2 so this one is twice capital R plus twice small r is equals to 3 times of capital R then capital R is 2 times of small r small r की value 15 cm given है आपका capital R 30 cm अगला अगला अब इसमें option by option बात करें कि 15 cm from the center of है यदि 15 cm पर बात करता हूँ center पर किसी भी conductor में तो potential वही होगा जो उसकी surface का potential है और surface का potential जो है वो 450 volt है धो यह 15 मतलब यह radius 30 है तो आप 15 cm पर बात कर रहे हो इसका मतलब आप inside the spear बात कर रहे हो और inside the spear बात करेंगे तो potential वही होगा जो surface का सरफेस का potential 450 volt है तो यह option ना चाहें तो conductor पे charge के बारे में बात करें के क्यू अपोन capital R that value is 450 तो charge के बारे में calculate करेंगे 450 के का data नीचे गया 9 into 10 की पार 9 and radius 30 centimeter आ रहा है तो 30 अपोन में 100 ठीक है 20 से 20 cancel out होगे यह 5 times cancel out हुआ this one is 15 so 15 into 10 की power minus 9 मतलब conductor पे जो charge है that is 15 nanoculam 1.5 nanoculam नहीं है इसका मतलब option B भी गलत है तीसरा electric field just outside the surface is 150 यदि electric field just outside the surface की बात करें तो मैं KQ by R को यदि R से divide कर दूं तो just outside the surface पे पास electric field आ जाएगा KQ by R is 450 and the R is 30 centimeter so it is 30 into 100 data 10 की पार minus 2 वाला meter में convert करें तो यह cancel out हुआ this one is 15 so just outside the surface electric field is 1500 newton per coulomb तो यह वाला option भी गलत है फॉर्थ में करा दो टोटल लेक्रिकल अनर्जी अब the conductor is conductor की electrical energy calculate करके बतला नहीं है तो conductor की electrical energy calculate करने के लिए अपन देको formula लगा सकते हैं U is equals to KQ square by 2R होता है अब सीधा calculation में बात करें तो KQ by R की value जो है वो 450 है अब 4 से multiply करोगे चार जागे मेरे पास 15 into 10 की पार minus 9 divided by 2 यहां से जो फोर्थ वाला option जो आ रहा है D option वो correct आ रहा है तो question number 34 के लिए जो correct answer होगा D is the correct answer चलिए 34 के बाद next one 35 के बारे में बात करते हैं 35 में बोला गया है कुछ capacitors है C1 3μF, C2 6μF, C3 4μF, C4 1μF इनको circuit में correct किया हमने 60 वोल्ट की बेटरी के साथ अब की को close कर दिया गया है तो की से जो flow होने वाला चार्ज है मुझे वो calculate करके बतलाना मतलब पहले की open है बाद में आपने close किया है तो की से कित्ता charge flow करके गया लेकि इसमें एक situation अपन ना चार्ज इस पहले capacitor का अरेंजमेंट बनाने तीन छे चार और एक ठीक है कि देखो बिटाली यहां पर मेरे पास 3μF है यहां पर 6μF है यहां पर 4μF है यहां पर 1μF है 3μF, 6μF, 4μF, and 1μF यदि मैं अभी starting में charge calculate करता हूँ तो पहले 60V आपने connect कर रखा ना बेटरी जो है वो 60V की बेटरी है अब 3 और 6 का equivalent यदि मैं calculate करता हूँ तो वो 2 आता है 2 into 60 that is 120 तो इस पर charge है जो होंगे इस पर प्लस, माइनस, प्लस, माइनस, प्लस, माइनस, प्लस, माइनस इस पर चार्ज है 120 माइक्रो कुलाब इस पर भी चार्ज आएगा 120 माइक्रो कुलाब अब 1 और 4 का यदि मैं equivalent calculate करूँगा तो 4 into 1 upon 4, 5, 0.8, 0.8 into 60 इस पर चार्ज आएगा 48 माइक्रो कुलाब और इस पर भी आएगा 48 माइक्रो कुलाब तब उसके बात, जैसे आपने की लोगछ की, यह दोनों होगे पैरलल में, यह दोनों भी होगे पैर्लल की को क्लोज करते ही, situation कुछ ऐसी बन गई है, यह 60V लगा, 60V, this one is 3μF, this one is 4μF, this one is 6μF, this one is 1μF, तो दोनों के across potential जो होगा ना, इसके across भी 30V का होगा, और इसके across भी 30V का होगा, तो यदि मैं charges को लेकर बात करूँ, तो charges plus minus plus minus plus minus plus minus, य इस्प। चार्ज होगा नैंटी माइक्रो गुल ए इस पे चारज होगा 180 माइक्रो कुलम इस पे चार्ज होगा एफ जोंटी माइक्रो कुलम अब त्सक्राइब यदी मैं यह जेशन होगा जैसे आपने इस ब्रांच को ख्लोज किया इसपर चार्ज था 120 माइक्रोखलाप मेह बाद में 90 माइक्रोखलं। इसका मतलब इस पर 30 माइक्रोखलाम आध इस डारिक्षन में फ्लोोओके आया है यह कॉस стakt उसके ऩार्ज हास काना सब्सक्राइब आरहा चार्ज है नीचे का मैं उपर वाले combination से बात कर रहा हूं 120 की जग Wow 90 फरलला प्लस चार्ज आया है 180 की जगए चार्ज होगया 120 की जगए 180 प्लस में उसलिधार आया है तो इस पर जो चार्ज आया है वो इधर वाली साईड से 90 µKm का चार्ज आया है तो चार्ज ट्रेवलिंग जो हूई है वो 90 µK की हुई है और B से A की तरफ हुई है तो यदि इस वाले question के coding में बात करूं तो option A जो आ रहा है that is the correct answer चलिए sir आगे बढ़ाते हैं बात को 35 के बाद the next one is question number 36 the electrical conductivity of a sample of semiconductor is found to increase when the electromagnetic radiation of wavelength just shorter than 2480 nanometer is incident normally on the surface the band gap of the semiconductor semiconductor पे जब आपने 2480 nanometer से just छोटी wavelength डाली है मतलब यह limiting case होगा हमें band gap calculate करना है band gap के लिए सीधा-सीधा formula कि आपको इस wavelength की wave इस wavelength का photon absorb होगा तो conduction start हो जाएगा तो conduction में मतलब increment होगा मतलब electron जो है वो valence इस wavelength के photon या इस से कम wavelength के photon को absorb करके valence band से conduction band में move कर रही है तो इस situation में e is equals to that one is hcy lambda तो 2480 के according के दी मैं data calculate करूंगा तो यह data मेरे पास 0.5 electron volt टिकल के आएगा तो option c is the correct answer चलिए आगे बढ़ते है question number 37 में देखिए बूला जा रहा है that a u shaped conducting wire of mass 10 gram having length of its horizontal section as l is equals to 20 centimeter यह वाली जो length है यह 20 centimeter है is free to move vertically up and down the two ends of the wire are immersed in mercury for proper electric contact mercury में dip किया है हमने the wire is in a homogeneous magnetic field 0.1 tesla okay the wire jumps up to a height of 3 meter when charge q in the form of electric pulse is sent through the wire मतलब यदि इस से यह जो wire इसमें dip किया हुआ है इसमें से हम किसी pulse के form में sudden charge flow करवाते हैं तो यह जंप करके ऊपर जाता है considering the duration of current pulse very small मानला है ताकि impulsive force की तरह उसको calculate कर सके the charge q pass through the wire is estimated to be nearly कितना जो charge है वो estimated nearly कितना charge flow करके गया देखे पहले हमाँ situation की बात करें कि wire जो है यहाँ है let's suppose charge flow करवाने पर उसे जो impulse मिलता है उसकी वज़े से उसके पास एदर इस u speed आती है और यदि यह h height तक jump करके जाता है तो उस speed की value u is equals to under root 2g h के equal अपने पास हैगा maximum height यदि h है तो अच्छा फिर हमने का कि भई जो force लग रहा है magnetic force current flow होने की वज़े से वो लगता ilb तो किसी भी force की वज़े से जो impulse होता है उसको अपने इस से calculate करते है integration ilb dt l और b तो constant l और b को बाहर ले आए integration i dt that is the charge तो value मेरे पास किसके equal निकल के आई qlb impulse that is change in linear momentum शुरू में velocity थी 0 तो wire का linear momentum निकल के आया m into u तो charge q की value जो अपने पास निकल के आ रही है that is m u is under 2gh divided by l into b l given है b given है अपने charge q की value calculate कर लेंगे charge q की value numerically calculate करने पर 3.84 को लोम आ रही है आपको सारे data given है इस बाट आ प्लेस करो answer आ जाएगा चलिए आगे बढ़ाते है 37 के बाद question number 38 38 है a target if lithium 7 is bombardment with a proton beam of current disc for one hour मतलब one hour के लिए हमने 10 की पार minus 4 ampere की current उस पे incident करवाई तो की lithium से proton के bombardment के बाद beryllium का production स्टार्ट हो जाए और उस beryllium की activity जो आ रही है न वो beryllium की activity आ रही है 1.8 1.82 10 की पावर 8 disintegrations मतलब हमने पर सेकिंड इतने protons इतने beryllium का production हो गया कि इतने beryllium का production हुआ कि इतने का हो गया तक की activity यह आ जाए अच्छो हाफ टाइम calculate करना है N N मतलब present number of beryllium चिक है present number of beryllium तो इसका data यदि मुझे calculate करना है तो देखो per second current जो आ रहाना वो यह आ रहा है और यह बोल रहा कि 1000 protons जो आ वो 7 BE का formation कर रहे है जो 1000 में से 1000 protons produces radioactive nucleus assuming that bombardming of 1000 protons produces 7 BE radioactive nucleus मतलब 1000 protons गी रहे न तो एक का production हो रहा है तो मैंने का per second पहले देखें कि कितने protons incident हो रहे तो per second protons को यदि मैं calculate करू that one is current upon charge current is 10 raise to the power minus 4 और proton पे charge हो था 1.6 into 10 की power minus 19 so this data is 10 raise to the power plus 15 upon 1.6 कितने प्रोटोंस पर second produce हो रहे है और 1000 में से कोई एक production कर रहा है 1000 में से कोई एक production कर रहा है तो production वा 10 raise to the power 12 upon 1.6 इसमे पूट कर दो जैसे ही आप यहाँ पूट करोगे log 2 upon t half and this one is 10 raise to the power 12 upon 1.6 ये data जो मेरे पास निकल के आ रहा है ये निकल के आ रहा है 2 4 0 7 hours approximately मतलब हाफ टाइप हाफ लाइफ जो निकल के आ रही है वो 2,407 hours निकल के आ रही है बाद ठीक है चलिए सर अगले किशन की बात करते है 38 के बाद 39 39 में बोला जारा है आपने पास होता है एक तो अपने पास होता है that m is phi upon i और दूसरा होता है m is equals to e upon di by dt current तो variable है नहीं तो coefficient of mutual induction calculate करने के लिए flux वाले तरीके से अपन आगे बढ़ेंगे अब situation कुछ इस टाइप की है कि यहाँ पर एक straight wire है और straight wire में से current जा रहा है आई यहाँ पर एक rectangular wire मेंने wire frame में रख दिया यह distance है इस wire frame में यह distance है भी और यह वाली distance है मैंने का सबसे पहले flux calculate करते है flux calculate करते है तो wire frame जो है ना wire से variable distance पर है तो मैं यहाँ से r distance पर dr थिकनेस का एक element assume करता हूँ मैंने का magnetic field के बारे में यदि अपन बात करें तो इस element पर magnetic field होगा mu not i upon 2 pi r element का flux होगा b dot d that one is mu not i upon 2 pi r into element का area that one is c यह height to c यह thickness dr यह to c into dr this is d phi तो यदि मैं total flux की बात करूंगा that one is integration of d phi and that one is mu not i c upon 2 pi dr upon r अब देखो frame की wire से minimum distance है a और maximum इस वाले part की है तो maximum distance किती a plus b तो अपन इसमें limit लगा देते है a से लेकर a plus b यह आ गया mu not i c upon 2 pi log a plus b by a यह flex आया तो coefficient of mutual inductance that one is 5 upon i this data is mu not c upon 2 pi into my log 1 plus b by a अब आपको सारे data given mu not is 4 pi into 10 की पार minus 7 c is 50 centimeter बोले तो 1 by 2 divided by 2 pi तो यह 4 pi तो cancel out हो गया और यह data log 1 plus b by a 1 plus b by a b is 30 a is 10 तो this one is log 4 log 4 जो होगा उसको अपन solve करके लिख सकते हैं log 4 is 2 into 0.693 तो उसके basis पर यदि मैं इसको solve करूंगा तो इसका आंसर जो निकल के आएगा that's c so 139 nanohenry approximately 139 nanohenry is the correct answer चलिए जर आगे बढ़ाते हैं बात को 39 के बाद next one is question number 40 देखे 40 में बोला जा रहा है the impedance of a given series LCR circuit fed with alternating current is same for two frequencies F1 and F2 और resonance frequency जो है मतलब यह बोल रहा है कि 2 frequencies है LCR circuit में जिनके लिए impedance बराबर आ रहा है और generally ऐसा half power frequencies पर होता है impedance बराबर आता है resonance frequency पूछिए तो half power frequency के case में अपने यह बोल सकते हैं भी देको यह impedance यह होता है R square plus omega L minus 1 upon omega C का square और यह आपके पास Z square के एक खोला गया और यह जो Z आता है यह half power frequencies पर 2 R square के एक खोला आता है जैसे ही soul करेंगे omega L minus 1 upon omega C is R square तो first वाले के लिए यदि मैं plus R लिखता हूँ second वाले के लिए इस data को minus R लिख देगे simple अब उसके बाद हमने का भी देखो यह दोनों data इसका मतलब बराबर है plus और minus के साथ बोले तो omega 1 L minus में 1 upon omega 1 C is equals to minus of omega 2 L plus में 1 upon omega 2 C इसको इदर ले आते हैं omega 1 plus omega 2 into में L is equals to 1 upon omega 1 plus 1 upon omega 2 that one is omega 2 plus omega 1 upon omega 1 omega 2 in 2 में 1 upon C ये cancel out हो गया omega 1 omega 2 that one is L C is equals to 1 upon omega 1 omega 2 this one is omega r 1 upon omega r square 1 upon omega r square resonance frequency वाली angular frequency तो angular frequency में relation ये आ रहा है that omega r is equals to under root of omega 1 omega 2 resonance frequency में relation निकल के आएगा under root F1 F2 according to this according to question number 40 C is the correct answer पर हम से ये बोला गया कि दो ऐसी frequencies हैं जिन पर impedance बराबर हमने का resonance frequency वाले से कर लेते हैं half power frequencies वाले से कर लेते हैं पर वहाहां से data solve किया resonance frequency की value आरी under root F1 F2 चली आगे बढ़ाते हैं 40 के बाद the next one is question number 41 41 question जो है इसमें बोला गया that a lawn roller is a solid cylinder of mass capital M and radius capital R as shown in the figure it is pulled at its center by horizontal force capital M and rolls without slipping on a horizontal surface horizontal surface पर rolls without slip कर रहा है तो मुझे ये बतलाना है कि cylinder का acceleration कितना है cylinder पे frictional force कितना है और minimum coefficient of friction required कितना है sleeping opening के लिए ठीक है देखो बिटा पहले question पर discussion करते हैं कि ये एक solid cylinder है lawn roller है और इस पर आपने center पर force capital F लगाया है ये pure rolling कर रहा है तो एक तो इसका acceleration बतलाना है frictional force coefficient of friction बतलाना है दो चीज़े है ठीक है और friction force पे भी calculation है SEC B option में ठीक है मैंने का देखो इधर capital F लगा और cylinder पे हमने ये माल लिया कि frictional force जो लग रहा है वो backward direction में लग रहा है प्योर rolling के case में अपन forward और backward दोनों लेकर soul कर सकते है same direction होगी जो आपने मानी है वही होगी तो plus में आएगा opposite होगी तो data minus में आएगा अब देखो इस पर दो force लग रहे है तो आप बोलेंगे capital F minus small f is equal to ma this is equation number दूसरा यह दी आप torque की बात करेंगे तो केवल friction का torque लगेगा that fr is equals to i alpha fr is equals to i के बारे में बात करें cylinder है तो this one is mr square by 2 and alpha जो अपने पास निकल के आएगा that is ayr ये cancel out हो गया f आया ma by 2 तो small f अपने पास निकल कर आगया ma by 2 this is equation number 2 एक काम करते हैं तो नों को add कर दो 1 plus 2 small f तो cancel out हो गया capital F निकल के आगया 3 ma divided by 2 यहां से acceleration के लिए solve करेंगे तो acceleration आएगा 2 f by 3 m तो second option तो गलत हो गया sorry first option गलत हो गया second picture चा करेंगे acceleration गलत हो गया frictional force के बारे में यदी में बात करो तो frictional force यही से solve कर लेते हैं that f is equals to m by 2 into the acceleration that is 2 f by 3 m तो frictional force निकल के आया f by 3 और मेरे यह frictional force कुछ और दिया हो आगया तो यह भी गलत है तीसरा minimum coefficient of friction required sleeping रोकने के लिए तो यह जो frictional force है this should be यह static होना चाहिए मतलब यह data जो है यह मेरे पास mu mg से कमाना चाहिए तो आपका f by 3 का जो data है that should be less than mu m z तो minimum coefficient of friction required जो होगा that is f by 3 mg this is the correct answer तो यह वाला जो option है यह option c में अपने को given है this is f by 3 mg तो question number 41 के लिए c option जो आ रहा है that is the correct answer चलिए sir 42 में बात करते है 42 में बोला गया है that a hydrogen atom initially at rest hydrogen atom initially rest में है एक photon emit करता है और excited state से n is equals to 5 2 मतलब एक excited state में है n is equals to 5 से और वहाँ पर ground state में move करता है अच्छा मेरे को recoil speed चाहिए atom की approximately recoil speed जो आएगी वो कितनी आएगी अब आप देखो ऐसा है यह mh है विटा है यदि hydrogen atom में initially rest में है electron excited state में है ground state में आएगा तो ऐसा होगा कि यह backward में recoil करेगा और इधर photon जाएगा linear momentum conservation लगाएंगे photon का linear momentum h by lambda और hydrogen atom का linear momentum mv दोनों को equal put करना lambda की value rz square 1 by 1 square minus 1 by 5 square यहाँ से यदि मैं soul करूंगा तो recoil speed मेरे पास निकल के आएगी 24 hr divided by 25 m सारे data आपको given है यदि इस question को numerically soul किया जाएगा तो option a जो आ रहा है वो correct answer आएगा आपने पास चलिए 42 के बाद question number 43 देखिए 43 में बोला जा रहा है two nucleides a and b are isotopes the nucleides a और b वो डोनों isotopes है isotopes है इसका मतलब दोनों की atomic mass number same होगा mass number different होगा atomic number sorry atomic number same होगा दूसरे में बोला है the nucleides b and c are isobars तो इनका mass number same होगा isobars का all three nucleides a b c are radioactive तीनों radioactive है और आपको conclusion देना है देखिए यदि a और b दोनों के atomic number same है तो a से b का conversion radioactivity के through possible नहीं है क्योंकि किसी भी radioactive process में decay process में दो type के होते हैं एक तो alpha decay और एक बीटा decay दोनों में mass atomic number जो है न वो change होगा ही होगा mass number बीटा डिके में change नहीं होता है तो b और c जो है यह एक दूसरे से radioactive में change हो सकते हैं mass number same रहे गया बीटा डिके हो गया लेकिन a से b का conversion possible नहीं है क्योंकि दोनों का atomic number same है और atomic number same किसी भी radioactive decay process में नहीं होता तो अपन यह बोल सकते हैं कि option d जो है कि it is possible that b may change to c through a radioactive decay process यह वाला correct होगा बाकी कोई भी option correct नहीं है आगे बढ़ाते हैं 43 के बाद question number 44 में देखे यह बोला जा रहा है कि numerical aperture जो होता है किसी भी optical fiber का वो इसकी light gathering power का measurement होता है यह informative सी बात है इसको ध्यान में रखना आपने को चलिए 44 के बाद question number 45 की बात करें कि direct vision spectroscope has been designed to obtain dispersion without deviation by arranging alternating inverted thin prismo मतलब मेरे को dispersion without deviation वाला arrangement करवा है और इसके लिए दो prismo को arrange किया गया है dispersion होगा लेकिन deviation 0 होगा deviation 0 होगा ना जैसे यह पहला प्रिजम हो और यह दूसरा प्रिजम है तो deviation 0 के लिए अपन यह लिखते है mu1-1 into me even is equals to numerically वैसे तो अपन यह से लिखते हैं कि यह प्लस लगा दिया साथ में mu2-1 into me a2 यह वाली value 0 आती है एक inverted आता है तो कोई दिखत नहीं है numerically अपन यह बोल सकते हैं कि इस situation में mu1-1 into me even आपके पास mode mu2-1 into a2 k equal आएगा चीक है crown glass के लिए refractive index given है flint glass के लिए refractive index given है और angle भी given है तो crown वाले के लिए angle calculate करना even calculate करना mu1 दिया है mu2 दिया है a2 दिया है data put करके check करेंगे देखो a1 की value आएगी 0 1.732 minus में 1 0.732 into me this angle is 3 degree divided by 1.414 minus में 1 0.414 यहां से solve करेंगे तो option C जो आएगा that is the correct answer चलिए 45 के बाद question number 46 की बात करते है 46 में बोला गया है continuous and characteristics x-rays are produced when the electron beam are accelerated by high potential difference of V-volt it means to hit the metallic target molybdenum of modern coolies tube coolies tube है V-volt potential difference अपने apply किया है तो continuous or characteristics x-rays generate हो रही है lambda minimum smallest possible wavelength है तो smallest possible wavelength जो होती है वो अपने पास hc divided by e into delta v से दी जाती है कि electron जो है वो अपनी complete energy जो है वो x-rays के form में release कर देता है तो यह तो lambda minimum है दूसरा lambda l alpha जो है वो minimum characteristic characteristics जो waves है उनकी minimum wavelength है lambda l alpha ठीक बात है यह जो आता ना यह material पर depend करता है मतलब this one is independent of the applied potential difference तो इसके basis पर lambda l alpha के first or second option तो गलत होगे c option में lambda l alpha lambda minimum जो है applied potential difference के inversely proportional है तो यदि आप applied potential difference को increase करेंगे तो lambda minimum में decrement आएगा चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को question number 47 देखिये बोला गया है while performing an experiment for determining the focal length of a concave mirror by UV method UV method से एक concave mirror की focal length calculate कर रहा है a student records the given set of position in the object and corresponding image on the bench object और image की कुछ locations दी गई है c used an optical bench of length 1.5 meter mirror is fixed at the 90 cm mark on the bench mirror 90 cm पर fix है the maximum acceptable error in the location of image image की location में maximum acceptable error 0.2 cm का है the reading that cannot be obtained from the experimental measurement and has been incorrectly recorded for a mirror of focal length 24 cm कि भी कुछ reading समने optical bench में object और image की ली है इन में से कौन सा जो है reading वो incorrectly measure हुआ है ठीक है देखो ऐसा है आप ऐसे सोचो की mirror जो आना वो यहाँ है ठीक है 90 cm पर object मालनों यहाँ से x1 distance पर है और image यहाँ से x2 distance पर है तो आप यह बोल देखे कि u की value तो होगी minus 90 minus x1 और v की value होगी minus 90 minus x2 u और v का data आपने पास आ गया अब यदि मैं यहाँ से देखो पहला यह दूसरा यह तीसरा चौता बाच वाँ यह जितने भी data ना यह सारे रख्के सोल करता हूँ ना तो focal length आता 24 cm माइनस मैं जैसे मैं इसके लेकर बात कर लेता हूँ 90 minus 12 that one is 78 तो first वाले data के लिए u की value minus 78 आ रही है और v की value जो आ रही है वो minus 39 आ रही है तो focal length का formula वन अपोनन वी प्लस वन अपोनन यू इसबस तो वन अपोनन एफ ठीक है soul किया this value is minus 3 by 78 and focal length is minus 24 cm तो यह साही है जितने भी होंगे आप soul कर रहो लेकिन last वाला तो data ना 78 और 98 वाला इसको लेकर यदि मैं soul करता हूँ ना तो u की value आती है minus का 12 cm और v की value आती है plus का 8 cm अब जब इसको लेकर soul करते है न वन अपोनन वी प्लस वन अपोनन यू तो यह data soul करने पर 1 by 24 आता है मतलब इसमें focal length जो आती है वो plus 24 cm आती है जबकि बाकि सारे readings में focal length जो आती है वो minus 24 cm आती है तो इसके according यदि मैं बात करूँ तो जो d option है 78 और 98 यह वाली जो reading है यह practically possible नहीं है यह incorrectly record हुई है चलिए सर अगले question की बात करते है question number 48 में बोला गया है यह parallel beam of 6 milliwatt radiation of wavelength 200 nanometer and area of cross section 1 meter square falls normally on a plain metallic surface plain metallic surface पर incident हो रहा है radiations जो है वो completely reflect हो रहा है metallic surface पर approximately pressure calculate करना है तो देको pressure यदि completely reflection होता है न तो pressure का formula एक तो होता है 2i by c this one is intensity और जिसको यदि power से relate करें तो यह आता power upon area तो जब आप value put करेंगे power आपको 6 milliwatt given है surface का area जो है वो 1 mm square है c is 3 into 10 raise to the power 8 तो यह data निकल के आता है 4 into 10 की पार minus 5 पासकल तो according to this fourth option is the correct answer चलिए सर देखो यहां तक का जो पाट था न यह single choice questions का था अब आगे के जो पार्ट है यह 12 question multiple choice questions के है तो अपन सुरू करते है question number 49 के साथ देखे question number 49 में बोला गया है a small dipole is placed at the origin with dipole moment p i cap oriented along the x axis ठीक है e and v are respectively the electric field and potential at point a, x, y और कुछ observations लिए गये हैं मतलब पले कुशन को discuss करते हैं एक small dipole है जिसका dipole moment p i cap है इसको पन यहां टिका दिया और यहां पर कोई point है x, y वहां पर electric और potential के बारे में बतलाना है तो cdc बात देखो potential का तो यह formula होता है kp dot r upon r cube याद रखो बात करता है clear kp dot r upon r cube यह आपको पढ़ावी होगा kp cos theta upon r square होता है उपर नीचे r से multiply किया और p r cos theta को p dot r put कर दिया मुझे comment करना electric field x axis के लोग और electric field y axis के लोग देखें हमने ऐसा किया कि जो डाइपोल है इसके दो component थोड़े बोले तो जैसे इस वाली line के लोग जैदी इस angle को theta का तो एक component तो डाइपोल का इधर थोड़ा p cos theta और एक इसके perpendicular थोड़ा p sin theta मतलब मैंने p को दो पार्ट में बना दिया p cos theta और p sin theta में इसके according इदर electric field होगा 2 kp cos theta अपोन r cube और इसके लिए इदर electric field होगा kp sin theta अपोन r cube यह वाला angle theta अब x और y में यह दि मुझे तोड़ना इस है तो इसका इदर वाला component cos इसका इदर वाला component sin तो electric field जो निकल कर आया x और y में बात करें यह दिया तो इदर तो निकल कर आगया 2 kp cos square theta अपोन r cube और इदर आ गया kp sin square theta अपोन r cube इदर 2 kp cos theta sin theta upon r cube और इस वाले का इदर वाला component kp sin theta cos theta upon r cube यहाँ पर आपके cos theta की value जो है वो तो है x upon r और sin theta की value जो है वो है y upon r तो यह data यदि मैं इसमें put करके soul करता हूँ न तो option a और b यह भी correct निकल के आते हैं तो question number 45 में यदि मैं बात करूँ तो question number 45 का correct answer है a, c और d चलिए सर आगे सुरू करते हैं 49 के बाद the next one is question number 50 50 में बोला गया है कि दो equivalent opposite charges है plus q y axis पर लाई कर रहे है electric field strength x,0 पर तो पैसे आसान सा question है generally class rooms में यह discuss भी होता है यहाँ पर charge q है और इसकी location है 0, a यहाँ पर charge q है इसकी location है 0, minus a तो इसकी वज़ा से electric field इदर होगा इसकी वज़ा से electric field इदर होगा यह angle theta यह theta यह e तो net electric field को अपन कह सकते है this one is 2e cos theta i cap वैसे को 2 e key value k q upon x square plus r square and cos theta is x upon under root x square plus a square के वल magnitude में बात करें तो यह electric field आ गया किसी भी variable point paper ठीक है तो एक तो x axis के along electric field होगा और electric field जो होगा यह वाला data satisfy कर रहा है नहीं कर रहा है large values के लिए तो large values मतलब x very very greater than a तो x square plus a square आसे e p लिखना चाहें this one is 2k q x upon x square plus a square raised to the power 3 by 2 यदि x very very large है तो x square plus a square x square के equal होगा x square की power 3 by 2 मतलब x cube तो नीचे 1 by x square बच गया तो इसके according यदि मैं बात करूँ तो एक तो option b जो है वो correct हो गया फिर यदि मैं इसे differentiate डिकलरा दिया मैंने यदि मैं इसे differentiate करके check करता हूं first derivative कहां पर zero हो रहा है जहां पर maxima आएगा वो location मेरे पास निकल के आती है x is equals to a by root 2 तो इसके according यदि मैं बात करूँ तो question number 50 के लिए option b और option c दोनों ही correct आ रहे है चलिए तो अगले question की बात करते है question number 51 तो इसमें बोला गया है that a metal road of mass small m and length L slides on a frictionless parallel metal rails of negligible resistance resistance capital R is connected between the rails at their ends as shown in the figure uniform magnetic field B is directed into the plane of paper perpendicular to the plane of race rails throughout the space the road is given an initial velocity V note no other force acts on the road then situation कुछ ऐसी है की uniform magnetic field है अपने पास यहां एक resistance connected है यहां पर एक resistance connected है और rails में इसको मैंने रोड को इस direction में V note velocity देकर छोड़ गया और यूनिफॉर्म magnetic field जो है वो इस direction में है तो यहां से अधी अपन सोचें तो इस situation में कुछ time के बाद यह हाला generate होंगे और road के पास इधर यदि velocity V है किसी particular instant पर तो यह potential difference होगा यह BVL होगा और इसका resistance जो है वो मेरे पास R के equal है तो इसमें current जो flow करेगा वो flow करेगा BVL by R अब इसकी वज़ा से इस current flow की वज़ा से current इदर flow कर रहा है magnetic field inward इस direction में इस पर force act करेगा current की direction में मेरे first finger को रख रहा हूं middle finger जो है वो force magnetic field की direction में है तो force इस direction में आ रहा है FM जिसकी value magnetic force की value होती है FM is equals to ILB by R ILB और I की value BVL by R तो इसको अपन लिख सकते हैं B square L square V by R तो इसका जो acceleration आएगा that acceleration will be divided by mass अब इस acceleration को अपन दो टाइप से लिख सकते हैं एक तो मैं माइनस dv by dt लिख सकता हूं और एक माइनस dv by dx लिख सकता हूं ताकि मैं distance और velocity दोनों calculate कर सकता हूं options में यदि अपन देखेंगे न तो देखो velocity भी given है और distance भी given है तो इसके basis पर यदि मैं velocity वाले term के लिए solve करूंगा तो this one is dv upon v is equals to b square L square divided by mr into dt let's integrate it minus ka sign है 0 to t let's integrate it v naught to v तो solve करने पर velocity आती है v naught e raise to the power minus b square L square mr into t जोगी first option में given नहीं है इसलिए first option गलत हो गया second यदि मैं v dv by dx वाले से solve करता हूं तो मेरे पास dv by dx की value यहाँ पर निकल के आती है minus में b square L square by mr ठीक बात और मैं distance यदि calculate करना चाहूं तो dx can be written as minus में mr upon v square L square into में dv जिसको integrate कर दूँगा v naught से 0 तक इसे integrate कर दूँगा 0 से x तक तो x की value आएगी minus minus तो plus हो जाएगा mr v naught upon में b square L square कि इत्ती distance travel करने के बाद body रुख जाएगी तो second option correct है अब जब body रुखेगी तो initially road के पास kinetic energy is half mv naught square और final kinetic energy is zero तो इस process में सारी की सारी kinetic energy का loss हो चुका है जो की heat energy की form में dissipate होगी तो third option गलत होगे fourth option ये बोला जा रहा है कि charge जो हुआ वो q is equals to mv naught upon bl आएगा देखो चार्ज वाले के लिए यदि मैं बात करूँ तो i की value जो है वो bvl by r आती है तो i will be bl by r और velocity को लिख सकते हैं v naught minus e raise to the power minus b square l square by mr into t current जो है that can be written as dq by dt त आपका dq जो निकल के आएगा that is bl v naught upon r e raise to the power minus b square l square by mr into mid t dt इसे integrate कर दो 0 से infinite तक इसे integrate कर दो 0 से q तक तो ये जो fourth वाला option है mv naught upon bl ये भी correct निकल के आता है तो इस question के जो correct options है option b and option d a and c जो है वो incorrect transfers है चलिए 51 के बाद next question की बात करते है question number 52 52 जो है वो em waves का question है और एक आसान question है question में ऐसे बोला गया कि magnetic field की value given है that b is equals to two into 10 days to the power minus five sign में this represents a plane electromagnetic wave traveling in a space x meter में t second में correct statement बतलाना है दो सबसे पहले तो first option में मेरेको wavelength और frequency calculate करने है तो wavelength जो होती है वो 2 pi by lambda होती है यहां से data put करेंगे 0.5 into 10 की power 3 into 5 तो यहां से calculate करने पर wavelength की value 0.004 meter आ रही है वोले तो 4 mm आ रही है तो option 1 जो है वो correct answer आता है अब इसके अलावा दूसरा यदि मैं e note की value देखूं तो बिटा e note की value जो है that will be written as c into b note ठीक है b note आपको given है यहां से जब आप e note की value calculate करेंगे तो e note आएगा 6000 तो उसके according यदि मैं देखूं तो option d जो आ रहा है न वो correct answer आ रहा है अब electromagnetic wave की energy density की यदि बात करते हैं तो energy density का data half epsilon not into में e note square से calculate होता है जो कि इसके equal नहीं आता इसका मतलब इस question के जो correct answers है वो correct answer answer a और answer d होगे चलिए sir question number 53 की बात करते है the force effects acting on a body of mass smaller changes with position as shown force का position के साथ grab बिखाया गया है तो potential energy x equal to 0 पर 0 है potential energy तो यदि x equal to 0 पर potential energy 0 है देखो मैं यदि option a और d को देखता हूँ तो d correct होती a गलत हो गया और a वाला सही होगे तो d गलत हो गया तो सबसे पहले मैं 3 पर potential energy निकालो तो यदि मैं force के work done की बात करता हूँ इस area में तो इस area में मेरे पास force का work done जो निकल के आता है वो आता है एक तो ये rectangle फिर ये triangle तो work done निकल के आता है 10 तो u3 minus में u0 that is minus of 10 तो 3 की potential energy मेरे पास minus of 10 जूल निकल के आगी इसका मतलब fourth option सही है और जब fourth सही है तो first वाला गलत है उसके बाद जब मैं region 2 से लेकर 4 में बात करता हूँ तो 2 से लेकर 4 में जैसे देखो अपन x equal to 3 put करते हैं इसके अंदर है ना जैसे x equal to 3 put किया u is equal to 2 into में this value is 4 sorry 9 minus में 12 into 3 तो ये वाला data तो मेरे पास आ रहा है 18 और ये वाला data आ रहा है मेरे पास minus 36 इसका मतलब u3 की value को ये satisfy नहीं कर रहा है नहीं कर रहा है तो बात को खतम करो यहीं से अब similarly यदि मैं 0.4 पर potential energy calculate करता हूँ न तो 0.4 पर potential energy मेरे पास आती minus work done के थूँ अब ये जो function given है UX वाला इसके basis पर यदि मैं बात करूँ तो 0.4 पर x equal to 4 put करने पर u4 की value minus of 8 आ रही है तो पहली चीज़ तो वहां से satisfy होगी दूसरा force की यदि मैं equation देखना चाहूँ तो f is equals to minus del u by del x होता है minus del u by del x आपको 2x minus 12 देगा अब इस region में 4 से 6 वाले में यदि मैं force का graph बनाता हूँ तो 4 से 6 वाले में force का graph कुछ ऐसा आएगा 4 6 ये वाला data 4 ये वाला data minus का 12 तो मैं लिखूंगा x upon minus 12 plus x upon 6 equal to 1 lcm लेकर solve किया तो minus of f plus 2x equal to 1 तो force की value f is equals to 12 को इधर बेज़ दिया और minus 2x तो that is minus f is equals to 12 minus 2x तो force की value निकल के आती है 2x minus of 12 और यदि मैं इसको यहां से solve करके देखता हूँ तो ये देखे ये minus of 2x del u by del x minus में del u by del x 2x minus 12 और ये data इदर भी 2x minus 12 और ये potential energy की function को भी satisfy कर रहा है और force के function को भी satisfy कर रहा है तो यदि अपन यहां से बात करते हैं तो option c और d दोनों ही correct transfer साथ है so for me this correct answers for this question सा c and d 53 के बाद the next question is question about 54 इसमें बोला गया है that a deutron of mass capital M moving at speed v collides elastically with an alpha particle of mass 2m initially at rest the deutron is scattered through 90 degree from initial direction of motion with speed vd मतलब situation कुछ ऐसी है कि एक deutron जो है वो वी स्पीड के साथ moving और 2m mass के alpha particle जो की rest में रखावा उससे collide कर रहा है collision के बाद deutron इस direction में vd speed से जा रहा है मैंने का उस speed को v1 कह देते हैं और यह 2m mass particle जो alpha है obviously यह वाला इस direction में जाएगा यह theta angle पे जा रहा है तो हमें v1 calculate करना है v2 calculate करना है angle theta calculate करना है कुछ इसी type के data calculate करने है इसके अंदर तो सबसे पहले linear momentum conservation लगाएंगे x direction में तो mv is equals to 2mv2 cos theta दूसरा y direction में initially तो कुछ है नहीं finally यह वाला mv1 is equals to 2mv2 sin theta तो यहां से मेरे पास v2 plus v1 square की value जो है वो 4v2 square के equal आ रही है दूसरा यदि मैं energy conservation लगाऊंगा तो हाफ mv2 is equals to half m into v1 square plus half 2m into v2 square आएगा v2 square की value यहां पर रखके check करेंगे न तो v1 की value v by root 3 आएगी और यही value v1 की इसमें रखके चेक करेंगे तो v2 की value जो है वो भी v by root 3 आएगी वी 1 अपना vd था और यह अपने पास v alpha था इसको अपने माल लिया था तो इसकी value v by root 3 और v by root 3 आगई मतला option b और option c जो है वो correct transfer जब आप angle theta के लिए check करेंगे बनाई भी अपनी equations जो है इन दोनों से तो आपका angle theta जो है वो भी 30 degree आएगा और fourth वाला यह दिए अपन बात करें काइनेटिक energy को लेकर तो यह half into 2m into में v2 by 3 आता है तो initial kinetic energy तो तीना deutron की वो half mv square थी साथ में अपने पास 2 by 3 आ रहा है मतलब deutron की kinetic energy का 2 by 3 fraction जो है नहीं वो alpha particle को transfer हुआ है तो इसके coding के दी में बात करूं तो option d जो है वो भी correct आ रहे तो इस वाले question के लिए a b c d 4 option correct है चलिए सर आगे बढ़ाते है 54 के बाद the next one is question number 55 55 essence कोई typical question नहीं है दो plane progressive wave से equation दीवी है superposition करके standing wave का production कर रही है variable x और y meter में है t second में है मुझे एक तो equation बतलानी है तो जब मैं दोनों को add करूंगा ना तो इसकी equation आएगी 5 into 10 की बार minus 3 sin 30 x cos 420 t तो इसके according यदि मैं check करता हूँ ना बिठा तो first और second दोनों ही option गलत आते हैं फिर उसके बाद मुझे check करना है कि x is equals to 0.5 के closest जो anti node है वो कहां होगा और जो particle x is equals to 0.17 पर है उसका amplitude कितना होगा तो यह दोनों ही values इसके through check होंगी जब आप इस function में यह दोनों values पूट करके check करते हैं option 3 और option 4 दोनों ही correct आएंगे इतना calculation आप कर लेंगे इसमें चलिए तो इसके according मैं बोलू ना तो 55 में option C और option D दोनों ही correct आ रहे हैं चलिए 55 के बाद the next one is question of a 56 56 में बोला जा रहा है two moles of nitrogen in a container of negligible thermal capacity are initially at 17 degree Celsius the gas is compressed adiabatically from initial volume 120 liter to 80 liter मतब 2 mole है initially 17 liter 17 degree Celsius पर है initially volume 120 liter है final volume 80 liter है correct options बतलाने है तो सबसे पहले तो initial pressure निकालने gas का initial pressure जब आप calculate करेंगे तो आप NRT upon V से calculate करेंगे तो initial pressure इसका 40.2 kilopascal के approximately equal आ रहा है तो first option correct है दूसरा final temperature की बात की गई है तो temperature के लिए और volume के लिए आइडियाबैटिक equation में अपन ये वाली equation follow कर सकते है T1 V1 raise to the power gamma minus 1 is equals to T2 V2 raise to the power gamma minus 1 जब आप यहाँ पर put करके T2 की value calculate करेंगे तो T2 की value आपके 68 degree Celsius हा रही है मतलब option 2 जो है वो भी correct है अब तेमपरेचर में increment हो रहे है obviously internal energy में increment होगा और जो internal energy में increment होगा उसका minus जो होगा वो work done के equal होगा तो यदि delta U positive आएगा तो work done negative आएगा तो work done calculate करने की ज़रुवकी नहीं है अब मैं सीधा सीधा internal energy calculate करनी है मेरेको nitrogen gas है तो nitrogen gas जो है वो dieatomic gas है dieatomic gas के लिए CV की value 5R by 2 होती है तो मैं delta U की value सीधा सीधा 2 into 5R by 2 into delta T that is 68 minus of 17 यहां से check करूँगा तो gas की internal energy जो है वो मेरे पास निकल के 2.12 kilojoule आ रही है so that is the correct answer तो इसके according के दी मैं बात करूँ तो 56 में मेरा जो correct answer आ रहा है वो A, B और D निकल के आ रहा है चलिए आगे बढ़ाते 56 के बाद question number 57 57 में यह बोला गया है कि in the circuit shown the current in the 8 ohm resistance यह जो resistance है ना इस resistance से जो current जा रहा हूँ वो 0.5 ampere का है emitter ideal है cell का internal resistance 0.8 है कुछ correct options चूज करने है तो ऐसे question में जब मैं option पढ़के hit करने ही कोशीज करता हूँ तो सबसे पहले यह नजए रहाता है कि यह अपन branches को parallel ही मानके और हर एक branch में current की value solve कर लेते हैं देखो यह मेरे पास 12 ohm का resistance है यह मेरे पास 6 ohm का है तो 12 into 0.5 that is 6 तो यहाँ से current आएगा 1 यदि यहाँ से current बन आया तो इस वाली branch से current आएगा 1.5 ठीक है अब 12 और 8 यदि मैं इनका parallel combination solve करता हूँ देखो मैंने actually मैं यह किया यह 6 है यह 2 8 और 2 है मतलब यह 12 है उसके बाद यह वाला मेरे पास 2 ohm है यह वाला मेरे पास 12 ohm है यहाँ मेरे पास resistance 2 ohm है यहाँ पर मेरे पास resistance 12 into 6 upon 12 plus 6 आ जाएगा तो वो resistance 4 ohm का निकल के आएगा अब मैं जब यहाँ से बात करूँगा ना तो यह पैरलली 8 है अब 8 से current जा रहा है 3 by 2 का यहाँ से मैंने का मानलो current जा रहा है small i का तो 8 into 3 by 2 is equals to 12 into i यह 4 times cancel out हुआ i की value 1 निकल के आ गई यदि इधर से current 1 है इधर से current जो होगा वो 5 by 2 होगा मतलब इस वाली branch से current जा रहा है वो 2.5 का निकल के जा रहा है तो सबसे पहले तो मैं potential difference के regarding बाते कर लेता हूँ फिर cell का EMF भी निकाल लूँगा यदि यहाँ से 1.5 है इधर से 1 इध से 0.5 तो इस वाली branch से वापस से 1.5 का current जाएगा तो emitter की reading 1.5 तो first option correct है अब मेरे को potential difference निकालने एक तो A और H के बीच ए यहाँ पर है तो A और H के बीच जब मैं VA-VH लिखूँगा तो मैं उसको लिखूँगा 2 into 2.5 2 into 1.5 मैं इसी सीरीज में चल रहा हूँ प्लस 2 into 0.5 प्लस में 8 into 0.5 इसको जब सोल करते हैं तो यह potential difference मेरे पास 13 वोल्ट के equal आता है similarly जब मैं C और F के बीच potential difference calculate करता हूँ तो वो potential difference 9 वोल्ट के equal आता है अब मेरे को करना क्या है मेरे को simply इस पूरे cell का EMF चीए तो complete circuit का resistance calculate करना equivalent equivalent resistance के लिए यह 12 है और यह 8 है तो 12 और 8 दोनों parallel में हो गए तो अभी मेरे पास situation कुछ ऐसी है इस वान इस 12 into 8 upon 12 प्लस 8 इस वान इस 12 into 8 upon 20 इस वान इस 12 into 8 upon 20 इस वोल किया यह cancel out हुआ और वन 10 times कर देते हैं इसको 6 times कर देते हैं तो यह 48 upon 10 मतलब यह value 4.8 आ गई यह 2 यहाँ पर भी resistance 2 है और यहाँ पर cell का EMF और internal resistance 0.8 है तो मैं यह कहूंगा E upon में 2 प्लस 4.8 प्लस 2 प्लस 0.8 यह circuit में equivalent current को बतलाएगा तो यहाँ से यदि मैं soul करता हूँ तो मेरे पास circuit में जो EMF calculate हो के आते हैं बेटरी का वो 24 वोल्ट के equivalent आता है मतलब क्यूशन नबब 57 में option A, B, C और D चारों ही correct answers है चलिए आगे बढ़ते है 57 के बाद 58 में बोला जा रहे है in an experiment with lunar Greek plate the two coherent beams of light caused by multiple reflections inside the transplant plate of refractive index मतलब इसमें कुछ multiple reflections हो रहे है इसका refractive index 1.4 reaches the point P and Q on the screen screen के point P or Q पर पहुश रहे the net path difference between the two beams reaching the either at P or Q is delta X P or Q पर किसी भी path difference delta X जो आ रहे है वो 5000 nanometer आ रहे और कौन सी light visible range में कौन सी wavelength है जो constructive interference produced करेंगी को constructive interference produce करने के लिए given situation में delta X की value आपके n lambda की equal होगी अब अपना delta X यदि n lambda की equal put करें delta X आपको 5000 nanometer given है अब आप यहां से जब wavelength के लिए soul करते हैं तो wavelength की यह जो तीन values है यह तो इसमें present आती है और अब numerically soul करने पर मिल रही है और यह वाली जो value है यह numerically soul करने पर नहीं मिल रही तो यह जो तीन wavelengths है इन तीन wavelengths के लिए इस given arrangement में constructive interference मिलेगा चलिए आगे बढ़ते हैं 58 के बाद 59 59 में बोला जा रहा है two identical transparent solid cylinders each of radius 10 cm and refractive index music was to root 3 lie horizontally parallel to each other horizontal plane mirror with a separation X between their horizontal excesses मतलब situation कुछ ऐसी है तो यह दो solid cylinder है एक तो यह यहां plane mirror है और दूसरा solid cylinder यहां है दोनों की axis के बीच separation जो है वो small x का है दोनों की radius 10 cm की है ठीक है अब उसके बाद at a ray of light incident horizontally on a cylinder at a height h above the plane mirror so to emerges this cylinder at a height 0.1 meter above the plane mirror and the ray emerging out the first cylinder A is reflected from the horizontal plane mirror to enter the second parallel cylinder B at a height h2 and then ray emerges out of the second cylinder and parallel in line with the original incident ray मतलब यह बोल रहा है कि यहां पर कोई light ray incident होती है यह light ray यहां से 0.1 cm पर emerge हो जी है और यह similarly इस से जिस height पर गई थी उसी height पर वापस जा रही है तो ऐसा तभी possible होगा मतलब यह just like ऐसा लग रहा है कि plane mirror से अपने path को ना retress कर रही है retress कर रही है मतलब दोनों के center actually में इसी line पर होने चाहिए अच्छा अब उसके बाद एक तो अपने से यह height पूछी गई है देखो यह वाली height जो पूछी गई है न यह वाली height तो 0.1 meter आ गई 10 cm के equal radius के बराबर अब मैं ऐसे कहूं देखो अपन कुछ angles को लेकर यह दी बात करते है यह वाला angle theta है यह वाला भी theta है अब यह वाला theta है तो यह वाला भी theta है मैंने का यह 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 angle r है यह वाला भी r होगा तो यह वाला pi minus 2r होगा pi minus 2r इसका मतलब आपका pi minus 2r प्लस theta जो है वो किसके equal आना pi के मतलब आपका 2r जो है वो किसके equal आना है सबसे पहले यह relation निकालना पड़ेगा मैं का light रहे इदर से आ रही है फिर यहां से 0.1 cm पर आउट हो रही है फिर similar path को trace करते वे जा रही है तो हमने रेका बनाया डाइग्राम फिर मैंने का कि देखो यह incidence angle theta है तो यह यह line और यह वाली line तो यह वाला जो angle होगा यह वाला यह वाला angle theta होगा अब यह theta यह theta तो इदर वाला यह भी theta यह r मैंने reflection angle बना तो यह भी r तो यह वाला angle pi minus 2r फिर मैंने यहां से theta जो है वो 2r के equal है तो sin 2 r का formula 2 sin r cosr is equals to root 3 sin r sin r तो गया को सर root 3 by 2 है तो r की value आगे 30 degree मतलब यह जो reflection angle है यह 30 है यह 30 है तो यह वाला कितना है 60 यह 60 है तो यह वाला भी कितना है 60 यह 60 है तो यह वाला कितना है 30 हुआ हिए हमने एंगल सरे इंगल सारे उल कर लिए तो अपने से कुछ कुछ data पूछे coerc落 इंग ही यह ची फूचा गया है तो ही वैल्डितो रेडियस के एकोल होगी दो यह वाला एंगल थिटा है तो यह वाला डटा के इसके इकोल होगा आर साइन थीटा की एको लोगा तो ह की वेल्यू तो आगी आर वन प्लस साइन थीटा साइन सिक्स्टी होता है रूट थ्री बाइटू आप इसको सोल करेंगे तो यह डाटा 18.7 सेंटीमिटर का आ रहा है तो इसके according first वाला option सही है second वाले में तो 0.1 पर वैसे ही जा रहा है तो second भी सही है थर्ड वाले में थर्ड वाले को देखें तो दोनों के axis के बीच का separation small x पूछा गया है देखो यदि small x पूछा गया है यह radius यह वाला डाटा यहां से यह भी radius यह total small x है यहां से यहां तका तो मैं कहूँ small x की value जो है वो two times of radius प्लस में अब देखो यह वाला angle जो है यह 30 degree है इसका मतलब यह वाला angle जो है यह वाला 60 degree होगा यदि यह height 0.1 है जिसको अपन h कह रहे थे तो h upon this distance d is equal to 1060 तो d is equal to h by 1060 तो यह data आगया 2 h by 1060 और इसको यदि अपन पूट करके soul करते है तो third वाला जो option आ रहा है the separation between the axis of two cylinders a and b 31.54 cm यह सही है फॉर्थ में बोल रहा दे angle of incidence on the plane mirror midways between the two cylinders मतलब वो जो plane mirror हम ले रहे है अपना यह वाला angle of incidence 30 degree बोल रहा है यह soul करने पर अपना 30 degree आ रहा है तो इस question के लिए यदि मैं बात करूँ तो इस question के लिए option a, b, c और d चारो ही correct आ रहे है चलिए sir next question की बात करते है question number 60 PN junction का आसान सा question है बस अब कुछ बाते पूची गई है पहला कि drift current कब dominate करती है diffusion current कब dominate करती है तो diffusion current जो है वो तो forward bias में dominating mode में होती है तो अगले ने यह लिखा diffusion current dominates the connection और drift current जो होती है वो reverse bias में dominated होती है मतलब अपन यदि PN junction में बात करें तो बीच वाला जो depletion region है उसके बारे में forward bias में तो जैसे माल लो यह P और यह N है तो इधर वाला part जो रहेगा इस वाले region की बात करें बन तो पहले तो जब forward bias में होता है तो diffusion current dominant करती है reverse bias में होता है तो drift current dominant करती है तो first host second सही है depletion region की width जो है वो obviously यह लिख अपन forward bias में apply करते हैं तो decrease करती है reverse bias में apply करते है तो increase करती है और fourth वाले में बोल रहा है तो third option भी correct है fourth वाले में बोला है कि the electric field in the depletion region depends on the number of ionized dopants rather than the dopant density तो यह depletion region पे number of ionized dopants electric field intensity जो है वो in the depletion region depends on the number of ionized dopants कि जो ionized dopants है उन पर depend करती है dopant density पर नहीं करती है तो dopant की density जो होगी इस पर भी depend करेगी क्योंकि dopant density जो होगी वो depletion region में जो number of ionized dopants है वो खुद उस पर depend करेंगे तो electric field जो है वो depletion region में dopant density पर भी depend करेगा तो fourth वाला option जो है वो incorrect हो गया तो for question number 60, question A, B and C are correct answers okay dear, so that's all from my side in this discussion